हेलो बच्चों, I am Rashmi, your maths teacher. I hope you all are good. और इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले एक्सरसाइज 7.3। तो उसके लिए जो भी फॉर्मूलाज मैंने आपको लिखवाए थे 7.3 के इसको सॉल्व करने के लिए, वो सारे formula, A B formula, C D formula, two x three x formula, ये सारे आपको याद होने चाहिए। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, integration of sine square two x plus five है। तो आपको दिमाग में ये ध्यान रखना होगा कि स्क्वायर की फॉर्म में हमारे पास दो ही फॉर्मूले हैं। या तो हमारे पास में फॉर्मूला है, ये देखो, या तो सेक्स स्क्वायर का डायरेक्ट फॉर्मूला है या फिर हमारे पास कॉसेक स्क्वायर का डायरेक्ट फॉर्मूला है। अदरवाइज जो बाकी चार बचे हुए उनका कोई डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं है। तो हम इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं कर सकते। इसको अब हमें किसी ऐसे टर्म में चेंज करना पड़ेगा जिसके लिए हमारा इंटीग्रेशन करना क्या हो जाए, ईजी हो जाए यहाँ पे। तो अपने दिमाग में रखो, जब भी साइन स्क्वायर या कॉस स्क्वायर आता है तो हमें ये टू एक्स वाले फॉर्मूले के पास जाना है। सेक और कॉसेक के स्क्वायर का फॉर्मूला है, डायरेक्ट कर लेंगे। कॉस और स्क्वायर और साइन स्क्वायर के फॉर्मूले के लिए कॉस टू एक्स के पास जाना है, जहां से हमें ये दो फॉर्मूला मिले हैं। कहां से मिले हैं? यहां से। कॉस टू एक्स क्या होता है, two cos square x minus one. इसको जब हमने सॉल्व किया तो कॉस स्क्वायर एक्स की ये वाली वैल्यू आई, और cos two x equal to one minus two sine square x है, तो इसको सॉल्व किया तो हमारे पास ये वाली वैल्यू है। तो अभी हमारे पास क्या है, साइन स्क्वायर है, तो one minus cos two x by two यहाँ पर लिख देंगे। तो इस तरीके से बस ये दिमाग में फंडे आपके थोड़े क्लियर होने चाहिए। तो इंटीग्रेशन ऑफ आपका यहाँ पर क्या हो गया, one minus cos two x है, तो टू और एक्स कौन है हमारा, ये रहा, तो टू एक्स प्लस फाइव और ये अपॉन टू हो गया। और अब इसका हमें यहाँ पे क्या करना है, इंटीग्रेशन। तो इसको थोड़ा सा सॉल्व कर ले, तो ये वन बाय टू है, वन बाय टू को बाहर ले लेते हैं, मतलब टू दोनों के नीचे अलग अलग हम दे रहे हैं। तो ये वन बाय टू पहला बाहर चला गया और ये डी एक्स हो गया। फिर माइनस इंटीग्रेशन ऑफ, अब ये इसका भी वन बाय टू बाहर लिख लेते हैं और बचा क्या ऊपर से कॉस टू का अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये आपका cos four x plus five two जा कितना हो गया, टेन हो गया, dx हो गया। तो इंटीग्रेशन ऑफ dx क्या होता है, तो इंटीग्रेशन ऑफ dx होता है आपका यहाँ पर x हो गया। फिर माइनस का one by two integration of cos four x plus ten क्या होता है, तो कॉस का आपको पता है यहाँ पर क्या होता है, साइन होता है, तो ये आपका हो गया sine four x plus ten हो गया। तो अभी तो साइन का हुआ है, अंदर वाले का नहीं हुआ, बट यहाँ अंदर वाले का इंटीग्रेशन नहीं करते हम डिफ्रेंशिएशन करके उससे हम डिवाइड कर देते हैं। तो d by d x of four x plus ten क्या होगा, ओनली फोर आएगा। ये तो जीरो हो जाएगा, इसका वन होगा, तो ये डिवाइड बाय आपने यहाँ पे क्या कर दिया, फोर कर दिया, और इंटीग्रेशन होने के बाद हम लगा देते हैं सी, यानी कि आंसर कितना आ गया आपका, x by two minus four two जा एट हो गया। तो ये आपका one by eight sine four x plus ten plus c, ये this is your final answer. Easy. तो बस साइन के लिए ये फॉर्मूला स्क्वायर में ये हो गया, और कॉस के लिए स्क्वायर में हमारे पास चेंज करने के लिए है।
Now next question number two. तो यहाँ पे दो ट्रिग्नोमेट्रिक Functions क्या है, प्रोडक्ट में है, और इसमें हम u into we वाला मेथड यहाँ पे नहीं कर सकते और मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन भी नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे एंगल क्या है, अलग अलग है। हमने वहां पे किए थे इस तरह के क्वेश्चन मेथड सब्स्टिट्यूशन के अंदर, बट वहां एंगल क्या थे, सेम थे, ए एक्स प्लस बी था, ए एक्स प्लस बी था, बट डिफरेंट एंगल अगर यहाँ पे होंगे तो हमें 11th क्लास के फॉर्मूले से इसको सॉल्व करना है। कैसे, तो इन प्रोडक्ट को हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एडिशन में चेंज करना पड़ेगा। तो कैसे चेंज करना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे देखो साइन कॉस है, तो साइन कॉस आपके पास कौन सा वाला फॉर्मूला है, ये वाला। तो ये साइन कॉस है, अगर मैं टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो हम ये दोनों किसमें आ जाएंगे, सम की फॉर्म में आ जाएंगे, सिंगल सिंगल टर्म हो जाएगी और इसका इंटीग्रेशन हम यहाँ पे इजीली कर पाएंगे। तो हमेशा ध्यान रखो दो टर्म जब भी आपकी और साइन कॉस में आएगी, क्योंकि आपके पास यहाँ पे देखो, क्योंकि जो चार फॉर्मूला है वो साइन कॉस कॉस साइन या फिर कॉस कॉस साइन साइन में, तो इन्हीं चार में ये आपके प्रोडक्ट फॉर्म में आपको देंगे। तीन में भी यहाँ पे, तीन टर्म भी यहाँ पर आपके हो सकती है। तो ये चीज समझ में आ गई कि जब भी दो आपके प्रोडक्ट में है तो हमें यहाँ पे ये आपके ए बी फॉर्मूला वो वाले यूज करने जो प्रोडक्ट को एडिशन में चेंज कर देते हैं। तो हमारे पास फॉर्मूला लगाने के लिए यहाँ पे टू नहीं है, तो हम टू का यहाँ पे क्या करते हैं, मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं। तो ये हमने मल्टीप्लाई डिवाइड किया। अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं हमारा फॉर्मूला, ठीक है। तो ये हमने फॉर्मूला लिख दिया two two sine A cos B, A की जगह थ्री एक्स है और बी की जगह पे आपका फोर एक्स है। तो अब लगाओ फॉर्मूला, ये आपका यहाँ पर वन बाय टू तो एज इट इज रह गया, इंटीग्रेशन ऑफ अब ब्रैकेट क्योंकि दो टर्म आ रही है, तो ये आपका यहाँ पर हो गया साइन ए प्लस बी यानी कि थ्री एक्स प्लस आपका क्या हो गया फोर एक्स और प्लस साइन आपका ए माइनस बी, तो ये आपका यहाँ पर हो गया three x minus four x. पूरा 11th का जो भी आपने पढ़ा है वही सारा यहाँ पे यूज आने वाला है, ठीक है। तो ये आपका वन बाय टू का इंटीग्रेशन और ये साइन थ्री प्लस फोर कितना हो गया, तो ये आपका साइन सेवन एक्स हो गया और ये आपका कितना हो गया थ्री एक्स में से फोर एक्स गया तो एक्स बचा, लेकिन माइनस का क्योंकि फोर एक्स बढ़ा है, तो अब इसको भी हम इंटीग्रेट नहीं कर सकते। तो हमें पता है यहाँ पर कि साइन माइनस थीटा क्या होता है, तो माइनस का साइन थीटा होता है, यही होता है ना, साइन माइनस थीटा और cos minus theta cos theta होता है। तो इसका मतलब ये माइनस का साइन आपका यहाँ पर क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो ये हो गया sine seven x minus sine x और ये आपका dx हो गया। अब हम इसको पूरा सॉल्व हो चुका है, अब हम इसको इंटीग्रेशन की फॉर्म में लेकर के जाते हैं। तो one by two integration, one by two दोनों से मल्टीप्लाई होगा क्योंकि बाहर है, one by two integration of आपका sine seven x d x हो गया, फिर minus one by two integration of sine x d x हो गया। करो इंटीग्रेशन, साइन का क्या होता है, माइनस कोस होता है, तो ये वन बाय टू आपका माइनस का कॉस सेवन एक्स और सेवन एक्स का यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, d by d x of seven x करना पड़ेगा। तो d by d x seven x क्या होगा, ओनली सेवन, तो सेवन से आप यहाँ पे डिवाइड कर लो। फिर माइनस का वन बाय टू साइन का यहाँ पर क्या हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा और ये प्लस सी, प्लस सी लगाना कभी नहीं भूलना, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो, तो ये माइनस का कॉस सेवन एक्स, सेवन टू जा कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। फिर ये आपका क्या हो गया, यहाँ पे हमारा माइनस आना था ना, यस हाँ ये भूल गए, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो ये आपका यहाँ पर हो गया cos x by two plus आपका सी हो गया। तो this is your final answer, easy. तो बस आपको एक बार आपने यहाँ तक आ, आना, आपको यहाँ पे देखना है, अदरवाइज इंटीग्रेशन तो आप सब लोग कर लोगे, इंटीग्रेशन कोई टफ नहीं है, लेकिन इसको कैसे चेंज करना है वो आपको यहाँ पे आना चाहिए। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री, तो बिल्कुल पीछे जैसा ही है, लेकिन यहाँ पे तीन है, प्रोडक्ट में है, लेकिन तीन ट्रिग्नोमेट्रिक यहाँ पे टर्म है, तो कोई बात नहीं, हम एक को छोड़ देंगे, दो को ले लेंगे, उसमें हम वही ए बी फॉर्मूला लगा देंगे, फिर आगे हम उसको सॉल्व कर लेंगे। भाई दो को पहले प्रोडक्ट से एडिशन में चेंज करेंगे, फिर तीसरा अंदर जाएगा और देखेंगे फिर से आपका प्रोडक्ट से एडिशन में चेंज करना, तो वो प्रोसीजर हमको फिर से करना पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगाना चाहूँ तो आपकी चॉइस आप किस में लगाते हो फॉर्मूला, है ना। ये कॉस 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 तो सेम है, मैं यहाँ पे क्या करती हूँ टू एक्स ले लेती हूँ और सिक्स एक्स ले लेती हूँ, जो मर्जी आप ले सको, इसको इसको ले लो, इसको इसको ले लो, कोई भी आप यहाँ पे ले सकते हो, है ना। तो चलो अब यहाँ पे क्या होगा, अब इसके फॉर्मूला कौन सा होता है हमारे पास में, तो हमारे पास फॉर्मूला होता है, ठीक है, तो ये रहा हमारा फॉर्मूला, मैंने टू से मल्टीप्लाई डिवाइड भी कर लिया, इन दोनों में हम यहाँ पे फॉर्मूला लगा रहे हैं, तो इन दोनों को मैंने यहाँ पे साथ कर दिया, इसको मैंने यहाँ पे अलग कर दिया। चलो अब फॉर्मूला लगाओ, two cos A cos B क्या होता है, cos A plus B plus cos A minus B होता है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं फटाफट one by two integration of ये आपका कॉस ए प्लस बी, तो मैं डायरेक्ट कर दूं six x plus two x यहाँ पे कितना हो गया आपका, तो ये आपका एट एक्स हो गया, क्योंकि फॉर्मूला आपने ऊपर देख ही लिया है, तो ए प्लस बी तो हमने यहाँ दोनों को ऐड कर दिया। फिर आपका यहाँ पे plus cos A minus B, तो two x minus six x यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का फोर एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे ये दो टर्म है तो बाहर अब प्रोडक्ट में है तो ब्रैकेट लगाना पड़ेगा। ठीक है, चलो अब कॉस माइनस थीटा क्या होता है, तो कॉस माइनस थीटा आपका यहाँ पर होता है कॉस थीटा, इसमें कोई नेगेटिव बाहर नहीं आता, तो ये आपका वन बाय टू हो गया इंटीग्रेशन ऑफ आपका ये cos eight x plus cos four x हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे अभी भी हम इसको इंटीग्रेट नहीं कर सकते क्योंकि अभी भी प्रोडक्ट में है, देखो ये टर्म इस टर्म के साथ क्या है, प्रोडक्ट में है, तो अब हम इसको अंदर लेकर के जाते हैं, तो ये कितना हो गया one by two integration of ये आपका हो गया cos eight x cos four x हो गया, और ये आपका कितना हो गया यहाँ पर, तो ये आपका कॉस स्क्वायर फोर एक्स हो गया। भाई ये भी कॉस फोर एक्स, ये भी कॉस फोर एक्स, तो ये कॉस स्क्वायर हो गया। तो अब यहाँ पे देखो हमें अभी भी दोनों का ही इंटीग्रेशन नहीं आता है, प्रोडक्ट मेथड वाला भी इसमें हमें नहीं आता कि भाई you into we form है, और कॉस के स्क्वायर का भी हमें यहाँ पे नहीं आता। तो क्या करना पड़ेगा, इसको अगेन हमें यही फॉर्मूला लगा करके इसको फिर से हमें सिंगल सिंगल टर्म के एडिशन में लाना पड़ेगा। और कॉस स्क्वायर वाला तो मैंने अभी आपको फर्स्ट में ही बताया था कि अगर कॉस स्क्वायर साइन स्क्वायर आता है तो हमारे पास ये जो दो फॉर्मूला है इससे इनको चेंज कर देना है। तो कॉस स्क्वायर है ना अभी, तो हम one plus cos two x by two यहाँ पर लिख देंगे। तो एक बार हम इन दोनों को क्या करते थे, सेपरेट कर लेते थे। तो one by two integration of ये आपका यहाँ पर cos eight x Cos four x d x हो गया। फिर प्लस वन बाय टू यहाँ पर भी इंटीग्रेशन ऑफ, क्योंकि दोनों का प्रोसीजर अब यहाँ पे क्या होने वाला है, अलग होने वाला है। तो यहाँ पे अब आप क्या करोगे, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ ताकि आपको समझ में आए। वन बाय टू पहले से है, अब मुझे टू का मल्टीप्लाई एंड टू का यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे फिर से यहाँ पे वही फॉर्मूला बनाना है। ये हो गया प्लस वन बाय टू और कॉस स्क्वायर फोर एक्स है तो उसकी जगह क्या लिखेंगे, one plus cos two x होता है, तो टू एक्स की जगह पे कौन है, फोर एक्स बाय आपका टू हो गया, और ये आपका यहाँ पे डी एक्स हो गया। ठीक है, तो ये सेम रिपीट रिपीटेशन हुआ है, तो जो फॉर्मूला ऊपर लगा चुके हैं, तो तीन वाली टर्म अगर साइन में भी आती तब भी यही प्रोसीजर आपका यहाँ चलेगा। चलो अब हमारा यहाँ पे क्वेश्चन हो गया है इजी, बाहर आपका हो गया है one by four integration of two cos A cos B क्या होता है, cos A plus B plus cos A minus B, तो ये आपका हो गया यहाँ पे कॉस ए प्लस बी, तो एट प्लस फोर कितना हो गया, तो ये आपका यहाँ पर ट्वेल्व एक्स हो गया, plus cos A minus B, तो ये आपका eight x minus four x कितना हो गया, तो ये आपका फोर एक्स हो गया, मैंने डायरेक्ट लिख दिया है ना। फिर आपका यहाँ पे अब तो ये सेपरेट कर लो, तो वन बाय टू और ये भी वन बाय टू, तो ये आपका one by four integration of d x हो गया, और ये plus one by two one by two फिर से मल्टीप्लाई, तो वन बाय फोर इंटीग्रेशन ऑफ आपका कॉस फोर टू जा एट एक्स डी एक्स हो गया। समझ में आ गया, बस कुछ नहीं किया, इस वन के साथ में टू लिख के इस वन बाय टू को भी अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, इसके नीचे भी टू लिख के वन बाय टू से हमने मल्टीप्लाई कर लिया, या फिर ये समझो कि वन बाय टू इधर आ गया तो टू टू जा फोर हो गया, तो फोर करोगे तो इसके लिए भी लिखोगे, इसके लिए भी लिखोगे ना, ये आपका यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पर भी हम सेपरेट कर लें तो ये वन बाय फोर बाहर है तो इसके साथ भी आएगा cos twelve x d x हो गया, फिर plus one by four integration of ये आपका cos four x d x हो गया, फिर आपका ये वन बाय फोर, जब तक सारे इंटीग्रेशन की फॉर्म में नहीं आ जाते हमें इंटीग्रेट नहीं करना है ना, बस लिखते जाओ लिखते जाओ, जब तक सबके अंदर फॉर्मूला लगाना है तो एक साथ लगाना है। अब आप यहाँ पे देखो, ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, वन बाय फोर हो गया। इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स क्या होता है, तो साइन एक्स होता है, तो साइन ट्वेल्व एक्स हो गया, लेकिन यहाँ एक्स तो है नहीं, ट्वेल्व एक्स है, तो ट्वेल्व एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे कितना आएगा, ट्वेल्व, तो उससे आप यहाँ पे डिवाइड कर लो। ये हमने सेवन पॉइंट वन में पढ़ा था। फिर ये आपका वन बाय फोर बाहर, कॉस फोर एक्स का क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन साइन फोर एक्स हो जाएगा, लेकिन एक्स की जगह फोर एक्स है तो फोर एक्स का डिफ्रेंशिएशन फोर आता है, तो हम उससे यहाँ पर डिवाइड कर देंगे। फिर ये आपका कितना इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होता है, तो एक्स होता है, तो ये एक्स बाय फोर हो गया। फिर आपका ये one by four cos eight x का इंटीग्रेशन, कॉस का इंटीग्रेशन साइन होता है, तो साइन एट एक्स हो गया, एट एक्स का डिफ्रेंशिएशन करोगे एट आएगा, तो उसको हम डिवाइड कर देंगे और ये प्लस आपका सी आ गया। चलो अब आप यहाँ पे क्या देखो, one by four one by four one by four one by four, सभी जगह वन बाय फोर है आपका यहाँ पर, तो हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, वन बाय फोर को बाहर ले लेते हैं और जो बचे हुए हैं वो अंदर ले लेते हैं। तो यहाँ one by twelve sine twelve x बचा है, फिर यहाँ पे one by four sine four x बचा है, यहाँ ओनली एक्स बचा है, और यहाँ पे one by eight sine eight x बचा है। जिससे पीछे आपको एनसीईआरटी में आंसर दिया ना, बस वैसे ही आंसर लिख दिया। तो ये हमने यहाँ पे फाइनल आंसर ढूंढ लिया, ठीक है। तो यहाँ तक का पार्ट हमने अलग था, यहाँ पे हमने फिर से फॉर्मूलाज लगाए हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे अलग कलर में लिखा कि आपको समझ में आया यहाँ प्रोसीजर आपका चेंज हुआ था। समझ में आ गया। अब इसी के सिमिलर क्वेश्चन आपका आएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें यहाँ कॉस कॉस है ना, तो वहां पे आपका क्या होगा, साइन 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 होगा। ये यहाँ पे देखो ये रहा है ना, तो ये क्वेश्चन भी हम इसी मेथड से करेंगे। तो ये मेथड आपको समझ में आ गया ना, वीडियो को यहीं पॉज करो, एक बार सिक्स्थ वाला सॉल्व करके देखो आपसे होता है कि नहीं होता है। सॉल्व हो गया मतलब आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो साइन वाला आपको फॉर्मूला चाहिए, तो फॉर्मूला मैं आपको यहाँ बता देती हूँ, ठीक है। ये देखो two sine A sine B वाला, ये वाला फॉर्मूला आपको लगाना है। ये माइनस है ना, माइनस को आप इधर भेज देना, cos A minus B minus cos A plus B, ये वाला फॉर्मूला वहां पे लगेगा। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर देखें तो ये यहाँ पे साइन क्यूब आ गया है, क्या आ गया है, क्यूब आ गया है। तो हमारे पास इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स का ही फॉर्मूला है, ना तो हमारे पास integration of sine square x था, ना ही हमारे पास integration of sine cube x है, ये भी फॉर्मूला नहीं है। तो साइन स्क्वायर एक्स के लिए तो आप टू एक्स वाले फॉर्मूले के पास गए थे, अब क्यूब के लिए आपको किसके पास जाना पड़ेगा, थ्री एक्स वाले फॉर्मूले के पास, ठीक है। तो ये हमारा थ्री एक्स वाला फॉर्मूला है। आप समझ लो सिंगल इसका इससे ओनली एक्स है तो हमें इंटीग्रेशन आता है, पावर टू है तो टू एक्स वाले फॉर्मूले के पास जाना है, पावर थ्री है तो थ्री एक्स वाले फॉर्मूले के पास जाना है, क्योंकि यहीं पे साइन क्यूब है। तो कुछ नहीं करना है, यहाँ से आप साइन क्यूब की वैल्यू निकाल करके लेकर आओ, यहाँ पुट कर दो और आपका काम इजी है, क्योंकि साइन क्यूब के अलावा जो बाकी दो दो साइन है ना उनके ऊपर कोई पावर नहीं है कि हमें उनको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ सिर्फ एक ही के पास पावर है, बाकी के पास नहीं है, तो हम यहाँ पे अपना काम निकाल लेंगे। तो ये यहाँ से ये नेगेटिव है ना, इसको इधर भेजते हैं, इसको इधर भेजते हैं, तो ये हो गया four sine cube x equal to three sine x minus का साइन आपका क्या हो गया, थ्री एक्स हो गया। अब फोर भी उधर नहीं चाहिए तो फोर को भी उधर भेज दो, तो ये sine cube x equal to, आप यहाँ पे अलग अलग लिख लो, चाहे आप यहाँ पे वन बाय फोर को हम इस तरह लिख देते हैं, बाहर लिख लेते हैं। तो ये हो गया थ्री साइन एक्स माइनस का साइन आपका कितना हो गया, थ्री एक्स हो गया। तो इसका तो इंटीग्रेशन हमें आता है, साइन का तो इजीली आता है ना। तो नाउ अब अब यहाँ पे पुट कर दो, तो this implies integration of sine cube की जगह वन बाय फोर को हम बाहर लिख लेते हैं, साइन क्यूब तो वन बाय फोर बाहर, थ्री, तो अब यहाँ लिखो थ्री साइन एक्स की जगह पे कौन है, एक्स की जगह पे टू एक्स प्लस वन है, तो यहाँ पे लिख दो टू एक्स प्लस वन हो गया। फिर माइनस का साइन थ्री एक्स है, तो थ्री एक्स की जगह पे कौन है, तो आपका टू एक्स प्लस वन है और ये डी एक्स हो गया। अब इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। तो ये वन बाय फोर अंदर सेपरेट सेपरेट कर लें, इसका अलग और इसका अलग कर देते हैं। तो one by four into three, तो ये कितना हो गया, three by four sine two x plus one d x और ये हमारा इंटीग्रेशन। फिर माइनस वन बाय फोर यहाँ पर आएगा, तो ये आपका हो गया one by four integration of sine three two जा सिक्स एक्स प्लस आपका यहाँ पर थ्री हो गया, ठीक है, और ये आपका डी एक्स हो गया। तो हो गया हमारा काम इजी, हमने क्यूब को इजी टर्म में चेंज कर दिया। अब कुछ नहीं करना, अब आप यहाँ पे इंटीग्रेशन कर सकते हो। तो साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो माइनस का कॉस होता है, तो माइनस का कॉस टू एक्स प्लस आपका यहाँ पर कितना हो गया, वन था ना ये, हाँ टू एक्स प्लस वन हो गया। अब यहाँ एक्स की जगह तो एक्स है ही नहीं, तो टू आप यहाँ पे क्या करोगे, डिफ्रेंशिएशन करोगे, d by d x of two x plus one करोगे, जो कि आपका टू आएगा, तो हम यहाँ टू से डिवाइड कर देंगे। फिर माइनस का वन बाय फोर, फिर अगेन साइन का करोगे तो माइनस का कॉस सिक्स एक्स प्लस आपका कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और वही d by d x of आप यहाँ पे क्या करोगे, सिक्स एक्स प्लस थ्री करोगे तो इसका सिक्स आएगा, तो यहाँ सिक्स से डिवाइड कर दिया, प्लस आपका यहाँ पर सी हो गया। चलो अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं। तो माइनस आपका यहाँ पर क्या हो गया, बाहर आ गया थ्री और फोर टू जा एट, तो थ्री माइनस का three by eight cos of two x plus one हो गया। फिर माइनस माइनस प्लस हो गया और वन अपॉन सिक्स फोर जा twenty four cos six x plus आपका यहाँ कितना आ गया, थ्री आ गया, और ये आपका प्लस सी हो गया। अब देखो पीछे अगर आप आंसर देखोगे ना तो आपका ये आंसर वहां पर नहीं है। देखो आप यहाँ पे, क्योंकि आपके लिए मुझे आंसर पीछे से मैच करना बहुत जरूरी है। आपको कि मैम आपका आंसर तो रॉन्ग है, तो ये यहाँ पे देखो, ये फोर्थ क्वेश्चन है ना हमारा, ये फोर्थ क्वेश्चन है। देखो इसका आंसर पीछे कितना आ रहा है, माइनस का one by two cos two x plus one आ रहा है। तो यहाँ पे देखो माइनस का वन बाई टू तो यहाँ पे है ही, cos two x plus one तो है। फिर उसके बाद one by six cos x cube two x plus one है, बट यहाँ पे सिक्स एक्स प्लस आपका क्या है, थ्री है। तो आप सोच रहे हैं मैम टू कॉमन ले लो, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा। ऐसे ही ये क्वेश्चन नहीं होगा, क्योंकि अगर पीछे से आंसर मैच नहीं कर रहा है that means आप मेरे आंसर को गलत बता दोगे। तो मुझे अपने आंसर को पीछे जो बुक का आंसर है वहां तक पहुंचाना पड़ेगा। बट एग्जाम में अगर आपका ये क्वेश्चन आता है तो जरूरी नहीं है कि आप अपने आंसर को एनसीईआरटी से ही मिलाओ। ये यहाँ तक आपका फाइनल आंसर है, यहाँ तक आप करके आ जाओगे तब भी आपका आंसर बिल्कुल राइट है, आपको फुल मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। बट हमारे पास तो एनसीईआरटी से आंसर मिलाना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे देखो क्या करते हैं, देखो इसमें तो कुछ नहीं हो सकता, ये तो cos two x plus one है तो ये यही रहेगा ना, तो ये आ, ये एक्चुअल में cos x की तरह बिहेव कर रहा है। अगर मैं टू एक्स प्लस वन की जगह x रख दूं तो ये cos x है, cos x में कोई फॉर्मूला नहीं बनता। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, देखो माइनस का three by eight cos two x plus one, मैंने ये कैसे आइडिया लगाया, क्योंकि जो मैंने आंसर देखा उसमें यहाँ भी टू एक्स प्लस वन है, यहाँ भी टू एक्स प्लस वन है, तो यहाँ तो है ठीक है, यहाँ नहीं है तो यहाँ हम कुछ काम करेंगे। तो ये ट्वेंटी फोर हो गया कॉस, आप यहाँ से टू कॉमन ले लो, अब ये आपका क्या बन गया, टू एक्स प्लस वन बन गया, ठीक है। तो कॉस टू एक्स का यहाँ पे क्या बन गया फॉर्मूला, ये कॉस टू है और ये इसको अगर मैं कैपिटल एक्स ले लूं तो कॉस टू एक्स का फॉर्मूला यहाँ पे लग जाएगा। तो कॉस टू एक्स का फॉर्मूला तो आपको आता ही है, आ, आ, हमने टू क्यों कॉमन लेंगे, हम तो थ्री लेंगे ना, यस हाँ थ्री लेंगे, सिक्स है ना, तो थ्री टू जा सिक्स और यस, तो ये आपका यहाँ पे क्या बन गया, कॉस थ्री एक्स का फॉर्मूला बना है ना, टू एक्स का नहीं बना है। तो जैसे हमारे पास साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला है वैसे ही का वैसे हमारे पास कॉस थ्री एक्स का फॉर्मूला भी है, तो वो का वो फॉर्मूला हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं और सॉल्व कर लेते हैं।
ठीक है, तो ये कॉस थ्री एक्स का फॉर्मूला हो गया। तो थ्री का एज इट इज थ्री है, लेकिन एक्स की जगह पे कौन है, टू एक्स प्लस वन है। तो जहां जहां भी आपको एक्स दिख रहा है वहां टू एक्स प्लस वन रख के हमने फॉर्मूला यहाँ पे फिट कर दिया। अब बस इसको सॉल्व करो और हमारा जो आंसर है एनसीईआरटी का वो आ जाएगा। तो ये कॉस आपका टू एक्स प्लस वन है। एग्जामिनर कभी नहीं कहता कि ये ये आपको क्वेश्चन दिया और आप एनसीईआरटी वाला ही आंसर दो, उसको बस आपको नंबर के अकॉर्डिंग टू मार्क का है तो उतना, थ्री मार्क का है तो उसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करके देना होता है। तो ये आप इसको अंदर लेके जाओ, इंटीग्रेशन तो हम पहले से कर चुके हैं, हम तो सिर्फ वैल्यू पुट किए। तो ये four by twenty four cos cube two x plus one हो गया और ये कितना हो जाएगा three by twenty four cos two x plus आपका वन हो गया। ठीक है, तो ये क्यूब है, ये दोनों सॉल्व हो जाएंगे क्योंकि cos two x plus one cos two x plus one है। तो थ्री से कैंसिल करो, थ्री वन जा थ्री और ये आपका यहाँ पे कैंसिल हो गया एट टाइम, ये आपका फोर वन जा फोर और ये आपका सिक्स टाइम हो गया। तो देखो ये तो हमारा एज इट इज है वन बाय सिक्स वाली टर्म। अब देखो ये आंसर मैं पहले लिखी हुई है ना, फोर्थ है नहीं, ये बाद में लिखी हुई, पहले इनको सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो इन दोनों में से मैं cos two x plus one common ले ली, तो cos two x plus one मैंने कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचा माइनस का थ्री बाई एट और आ, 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 एक सेकेंड एक सेकेंड, यस यस माइनस का वन बाई एट बचा है और ये तो हमारा पहले से ही सॉल्व है already, one by six cos cube two x plus आपका वन है और ये प्लस सी हमारा चल ही रहा है ना, सी को कहीं नहीं छोड़ना है। अब इसको सॉल्व करो, आपके डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। एट को हम एलसीएम लोगे तो माइनस थ्री माइनस वन तो कितना हो जाएगा, माइनस का फोर बाई एट हो जाएगा। तो ये आपका cos two x plus one और ये आपका कितना हो गया माइनस का फोर बाई एट हो गया। तो फोर के टेबल में फोर आया वन टाइम, ये आया two time, plus one by six cos cube two x plus one plus आपका सी हो गया। तो ये माइनस का वन बाई टू आप आगे ले लो, अदरवाइज आप सोचोगे कि ये तो यहाँ एंगल के साथ मल्टीप्लाई है, ऐसा नहीं है। तो माइनस का वन बाय टू कॉस आपका टू एक्स प्लस वन हो गया और ये plus one by six cos cube two x plus one हो गया, प्लस आपका यहाँ पर सी हो गया। तो यही हमारा यहाँ पर आंसर है। ठीक है, तो अपना आंसर मिलाने के लिए हमें इतने स्टेप्स और यहाँ पे करने पड़े, अदरवाइज आप यहां तक कर लोगे तब भी आपका ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव देखो यहाँ पर, तो sine cube x cos cube x का आपको इंटीग्रेशन करना है। तो अब ये मत सोच लेना कि क्यूब है तो मैम हम तो उसको जो अभी हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन में किया कि भाई हमने यहाँ पे वैल्यू निकाल करके पुट कर दी थी, ये वाली ये वाली वैल्यू निकाल करके हम यहाँ रख देंगे, इसकी वैल्यू निकाल करके हम यहाँ रख देंगे, क्योंकि हमारे पास तो दो तरीके हैं क्यूब की वैल्यू निकालने के लिए, बट ये मेथड नहीं करोगे क्योंकि आप ये साइन क्यूब एक्स की वैल्यू इधर कॉस क्यूब की आएगी, तो आप इनको जब मल्टीप्लाई करोगे तो फिर से ये प्रोडक्ट में ही आ जाएगा ना। तो ये जब इंडिविजुअल आते हैं क्यूब वाले तभी आपको ये मेथड लगाना है, स्क्वायर वाला जब अकेला है, क्यूब वाला जब अकेला है तभी आपको टू एक्स थ्री एक्स वाला मेथड लगाना है। और अगर ये ये इस तरह से आपके प्रोडक्ट में आ जाए, चाहे साइन एक्स कॉस एक्स आ जाए, चाहे आपका यहाँ पर sine square x cos square x आए, चाहे sine cube x cos cube x आ जाए, हमें इसको एक जैसा ट्रीट यहाँ पे करना है।
ये देखो जैसा अभी हमने क्वेश्चन टू को ट्रीट किया ना, अब चाहे इसके ऊपर स्क्वायर भी आ जाए तब भी हम इसी तरीके से इसको सॉल्व करेंगे, क्यूब आ जाए तब भी हम इसको इसी मेथड से सॉल्व करेंगे। तो वहां पे क्या थे आपके एंगल अलग अलग थे, यहाँ पे आपके एंगल क्या है सेम है। देखो यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी आपका क्या है एक्स। तो देखो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब angle different method different, angle same method आपका अलग। क्यों क्यों यहाँ पे देखो, क्योंकि हमारे पास एक फॉर्मूला है two sine x cos x, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो आपके एंगल क्या है यहाँ सेम है। उस जो हमने सेकंड क्वेश्चन किया था वहां हमारे एंगल डिफरेंट डिफरेंट थे, तो हमने वहां पे ए बी फॉर्मूला लगाया था, यही लगाया था ना two sine sine A sine B, इस तरह से। ये यहाँ पे देखो अलग अलग है तो हमने ये वाला मेथड लगा दी है भी, ये दोनों प्रोडक्ट में ही है ना, ये दोनों प्रोडक्ट में, बट यहाँ एंगल डिफरेंट है। अब यहाँ पर ये प्रोडक्ट में है बट यहाँ पे एंगल क्या है इनके सेम है, तो सेम एंगल में आपको साइन टू एक्स में जाना है और डिफरेंट एंगल्स में आपको यहाँ पर A B product, product to addition वाले मेथड में जाना है। तो ये फॉर्मूला अगर आप यहाँ पे देखो तो अगर यहाँ पे टू और होता तो मैं उसकी जगह पे क्या लिख लेती, साइन टू एक्स लिख लेती। तो टू नहीं है बट टू लेकर के आना हमें आता है। देखो मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कि कैसे बिहेव करना है किसी क्वेश्चन को देख करके। तो समझ में अगर वो चीज आ गई तो आप इजीली अप्लाई कर पाओगे। तो मैं देखो यहाँ पे इसको अगर ऐसे लिख दूं, देखो साइन एक्स कॉस एक्स का मैं यहाँ पे क्या कर दूं, होल क्यूब कर दूं। तो अगर यहाँ पे टू और होता तो two sine x cos x की जगह मैं क्या लिख देती, साइन टू एक्स लिख लेती, एक टर्म मेरी यहाँ पर हो जाती। तो अब यहाँ टू तो है नहीं, तो आप यहाँ पे देखो यहाँ पावर कितनी है, क्यूब है, क्यूब है ना। अब अंदर यहाँ बाहर कोई एक नंबर है उसको अंदर जाना है, तो टू अकेला तो अंदर जाएगा नहीं, क्योंकि टू क्यूब होगा तभी तो उसमें से कॉमन आएगा। यहाँ पे देखो अगर मैं इसके साथ में यहाँ पे टू क्यूब लिख दूं तभी तो ये टू क्यूब अंदर, इसका ये इसकी पावर इसकी पावर इसकी पावर सेम है, तभी ये टू आपका अंदर जाएगा, तभी जाएगा ना, सेम पावर होगी तभी तो आप कॉमन लोगे तब टू अंदर जाएगा। तो इसका मतलब हमें टू का नहीं मल्टीप्लाई और डिवीजन करना है, हमें टू क्यूब का करना है। तो यहाँ पर करो वन अपॉन टू क्यूब और इंटीग्रेशन ऑफ आपका यहाँ पर टू क्यूब और साइन, मैं इसको अभी ऐसे लिख दी, साइन क्यूब एक्स लिख लेते हैं, कॉस क्यूब एक्स लिखते हैं, इस वाली टर्म को भी हम काट देते हैं, डी एक्स हो गया। तो देखो अब यहाँ पे सबकी पावर सेम है, अब यहाँ पे आप कॉमन ले सकते हो। तो ये टू क्यूब कितना हो गया यहाँ, एट हो गया, integration of two sine x cos x की power whole cube d x हो गया। तो ये two sine x cos x का फॉर्मूला क्या होता है, तो मैं यहाँ ऊपर लिख लेती हूँ कि साइन टू एक्स जो होता है वो आपका होता है टू साइन एक्स, क्योंकि सेम एंगल है तो आपका ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा। तो ये आपका हो गया one upon eight integration of sine टू एक्स का होल क्यूब डी एक्स हो गया। तो अब वही सेम क्वेश्चन हमारा चेंज हो गया, ओनली साइन क्यूब एक्स आ गया। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, यहाँ पे देखो one by eight integration of sine cube two x, हम ऐसे लिख सकते हैं। तो अब ये मेरा क्यूब वाले में चेंज हो गया। अब मैं यहाँ पे एक टर्म आ गई, अब एक टर्म में क्यूब सॉल्व करना तो मुझे आता है, जैसे अभी मैंने यहाँ पे किया था कि जो हमने फॉर्मूला लिखा था ना, ये रहा हमारा फोर्थ क्वेश्चन जो हमने सॉल्व नहीं किया था, साइन क्यूब आता है तो कैसे सॉल्व करना, वही साइन थ्री एक्स में से क्यूब एक्स की वैल्यू को निकाल करके यहाँ पर रखना है। तो यही काम हम यहाँ पर भी कर लेते हैं, इसमें से देख करके हम साइन क्यूब एक्स की वैल्यू लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लो आप साइड में साइन क्यूब एक्स, ये हम थ्री एक्स वाले से लेकर आए, तो मैंने वहां पीछे निकाल रखी इसलिए मैं सीधा लिख रही हूँ sine three sine x minus sine आपका यहाँ पे क्या हो गया, थ्री एक्स हो गया। तो ये मेरा फॉर्मूले से कहाँ से क्वेश्चन फोर में ये तीन स्टेप है, इसमें से मैंने लास्ट वाली स्टेप लिखी है। अब आप यहाँ पे अपना काम कर सकते हो, तो रखो अब यहाँ पे वैल्यू, तो ये आपका यहाँ पर कितना आ गया one by eight integration of one by four यहाँ से आएगा, तो यहाँ पे हम वन बाय फोर का भी मल्टीप्लाई करते हैं क्योंकि हम इसकी वैल्यू रख रहे हैं, एक्स की जगह पे आपका टू एक्स है, तो ये हो गया थ्री साइन टू एक्स हो गया, ठीक है। फिर माइनस का आपका यहाँ पर कितना हो गया साइन, देखो यहाँ एक्स था तो एक्स की जगह पे आपका टू एक्स है, और नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ थीटा कर लो, ये फॉर्मूला है ना, यहाँ पे आप थीटा कर लो ताकि आपको समझ में आए। तो देखो यहाँ पे आपका क्या है, साइन क्यूब आपका कितना है थीटा, थीटा की जगह यहाँ पे कितना दिया हुआ है टू एक्स दिया हुआ है, तो जहां पे थीटा है वहां पे तो आप सीधा का सीधा टू एक्स लो, लेकिन यहाँ पे थ्री थीटा है तो यहाँ पे आप क्या करो थ्री थ्री और थीटा की जगह पे आपका कितना हो गया टू एक्स हो गया। चलो अब इसको सॉल्व करो तो वन अपॉन एट फोर जा कितना हो गया आपका यहाँ पर, तो ये आपका थर्टी टू हो गया, ठीक है। और ये आपका अब इसको हम अलग अलग सेपरेट कर दें तो ये आपका कितना हो गया, थ्री को भी बाहर भेज देते, डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई हो गया, थ्री ऊपर चला गया, तो ये आपका sine two x d x हो गया। फिर माइनस तो वन अपॉन यहाँ पे thirty two sine integration sine three two जा ये आपका सिक्स एक्स डी एक्स हो गया। इजी। तो ये बाहर जो नंबर्स होते हैं इनको अच्छे से आप सॉल्व करो। यहाँ वन बाय फोर था तो सबके लिए था, इस पूरे के लिए था, तो यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, अभी अंदर जाएगा तब इनके नंबर भी मल्टीप्लाई होंगे और ये यहाँ जाकर अंदर की तरफ भी जाएगा, इसके पास भी जाएगा, इसके पास भी यहाँ पे जाएगा। अब आपको इंटीग्रेशन आता है, इसका भी आता है, इसका भी आता है, तो इजीली आप यहाँ पे कर लो। थ्री बाय थर्टी टू तो आपका यहाँ पर हो गया। साइन का क्या होता है तो माइनस का कॉस होता है, एक्स की जगह पे आपका टू एक्स है, अब टू एक्स का आप यहाँ डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कितना आएगा टू, तो उससे हमें डिवाइड कर देना है। फिर minus one by thirty two हो गया, अगेन साइन का करोगे तो माइनस का कॉस, ये आपका सिक्स एक्स हो गया, सिक्स एक्स को आप डिफ्रेंशिएट करोगे सिक्स आएगा, तो यहाँ पर आपका सिक्स का क्या हो गया डिवाइड हो गया, प्लस आपका सी हो गया, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं, तो ये कितना हो गया थ्री अपॉन कितना हो गया, पहले माइनस आगे चला गया और ये थर्टी टू इंटू टू, तो ये आपका sixty four cos two x हो गया। फिर माइनस माइनस प्लस, तो ये आपका यहाँ पर हो गया one by thirty two into six कर लो, thirty two into six two ज़ा ट्वेल्व का टू कैरी वन, नाइनटीन हो गया, तो वन नाइनटी टू कॉस आपका सिक्स एक्स हो गया प्लस सी। तो ये आपका यहाँ पर फाइनल आंसर है, ठीक है। बट अगेन हम जाएंगे हमारे एनसीईआरटी के पास, उसने हमें इतना छोटा आंसर थोड़ी ना दिया होगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, देखो one upon six cos six x है, तो यहाँ तो एंगल हमारा टू एक्स है, यहाँ एंगल हमारा सिक्स एक्स है, लेकिन इसके आंसर में एंगल आपकी क्या है, ओनली एक्स है। तो हमें इन टू एक्स सिक्स एक्स को सॉल्व करके किसमें चेंज करना पड़ेगा, एक्स में चेंज करना पड़ेगा। तो देखो टू एक्स का तो हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला है, हम डायरेक्ट लगा देंगे। अब इसको यहाँ पे क्या करोगे, तो आप चाहो तो इसको थ्री एक्स के फॉर्मूले में भी चेंज कर सकते हो, आप चाहो तो इसको टू एक्स के फॉर्मूले में भी चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, इसको टू एक्स के फॉर्मूले में ही चेंज कर देती हूँ। मैं इसमें क्या कर देती हूँ, टू करके अंदर थ्री एक्स कर देती हूँ, इस तरह से कर देती हूँ। जैसे देखो ये सिक्स एक्स है ना, तो मैं टू बाहर करके थ्री एक्स अंदर कर सकती हूँ, तो ये इस कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बन जाएगा। और मैं चाहूँ तो इसको थ्री बाहर करके इस तरह से कर दूँ, तो ये कॉस थ्री एक्स का फॉर्मूला बन जाएगा। तो हमारे पास दोनों फॉर्मूला है, बट ये इसमें टर्म ज्यादा आएगी, इसमें कम आएगी, तो हम ऐसा बना लेते हैं, ठीक है। हमें तो कुछ भी करके एक्स में जाना है, तो यहाँ तो सीधा एक्स बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे अभी एक्स बनाने के लिए थोड़े से पापड़ बेलने पड़ेंगे आपको। तो देखो यहाँ पे तो आप फॉर्मूला लगा लो सीधा, माइनस का three by sixty four cos two x का फॉर्मूला कॉस की फॉर्म में क्या होता है, two cos square x minus one होता है। फिर प्लस ये वन अपॉन नाइनटी टू है, one upon one ninety two cos six x है, तो हम इसको भी cos two into three x कर देते हैं, ठीक है। जैसा चाहो आप वैसे सॉल्व कर दे, ऐसे भी कर सकते हो ऐसे भी। तो ये आपका हो गया माइनस का थ्री बाई सिक्सटी फोर। बस इसको सॉल्व करना है, क्योंकि हमें क्वेश्चन में कहा था कि Integrals फाइंड करो, तो इंटीग्रल तो हमारे यही हो गया ना भाई, हमने इंटीग्रल तो यहाँ किया, सॉल्व किया, ये आंसर है। अब ये तो हम जो हमारा आंसर है उसको फिर से सॉल्व करें। आप यहाँ तक करके आओगे कोई मार्क्स आपके एग्जाम में नहीं कट करेगा। Two cos square x minus one plus one upon one ninety two, तो कॉस टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, टू कॉस स्क्वायर, तो टू कॉस स्क्वायर एक्स की जगह पे कौन है, एक्स की जगह पे थ्री एक्स, तो cos square three x minus one हो गया। तो अब हमें यहाँ पे फिर से थ्री एक्स का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, क्योंकि हमें इसको भी एक्स में बनाना है। तो माइनस का three over sixty four multiply करें तो बाद में करते हैं, चलो लास्ट में जब ब्रैकेट ये भी एक्स में चेंज हो जाएगा तब करेंगे, अभी हम अपने स्टेप्स नहीं बढ़ाते हैं। वन नाइनटी टू हो गया, तो ये टू हो गया। अब कॉस स्क्वायर थ्री एक्स है, तो मैं इसको यहाँ पे क्या लिख लेती हूँ, कॉस थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस वन कर लेती हूँ, क्योंकि मेरे पास कॉस स्क्वायर थ्री एक्स का फॉर्मूला नहीं है, कॉस थ्री एक्स का फॉर्मूला है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, plus one upon ninety two, two as it is. Cos three x आपका यहाँ पे क्या होता है, तो four cos cube x minus three cos x, ये वाला मेरा यहाँ पे फॉर्मूला होता है। तो मैंने बस इस फॉर्मूले को यहाँ पे रख दिया।
ठीक है, अब फिर से मैंने यहाँ पे देखो अब क्या करना पड़ेगा, रख तो रख दिया, अब पावर को सॉल्व करना पड़ेगा। पावर तो a माइनस बी का होल स्क्वायर हो रहा है, तो ए स्क्वायर तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और ये कितना हो जाएगा कॉस सिक्स एक्स हो जाएगा। फिर बी स्क्वायर तो थ्री का square nine cos square x हो जाएगा। फिर माइनस टू ए बी तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा twenty four cos four x हो जाएगा। फिर ये माइनस वन आपका है ये यहाँ पे और ये आपका प्लस ही हो गया। तो ये हमने अभी क्या खोला है, स्क्वायर खोला, तो स्क्वायर के लिए हमारा ये वाला ब्रैकेट था और ये हमारा यहाँ पे पूरा ब्रैकेट है। ठीक है, अब कुछ नहीं, अब सब कुछ हमारा एक्स में चेंज हो गया, अब इसको सिर्फ सॉल्व करना है। तो अब इसको अंदर लेके जाओ तो माइनस का थ्री टू जा six by sixty four cos square x हो गया। फिर ये क्या हुआ, माइनस माइनस का प्लस, ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो थ्री ओवर सिक्सटी फोर हो गया। फिर plus one ninety two into two कर लो और ये सिक्सटीन, अभी तो ये टू तो सबके पास जाएगा और ये भी जाएगा, तो सिक्सटीन टू जा कितना हो गया, तो ये आपका यहाँ पर हो गया है थर्टी टू। ये हम इतना काम ही क्यों बढ़ाए, ये आपका टू जो है वो किसके पास है, अच्छा यहाँ पे आपका वन नाइन्टी टू जाएगा फिर ना, तो फिर क्या करें, चलो पहले है ना ऐसे करते हैं वन अपॉन वन नाइन्टी टू को तो एज इट इज टू को अंदर ले जाते, तो ये सिक्सटीन टू ज़ा thirty two cos six x हो गया, फिर ये आपका एटीन कॉस स्क्वायर एक्स हो गया, फिर माइनस का forty eight cos four x हो गया और टू यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा माइनस का टू प्लस सी हो गया। अब आप यहाँ पे देखो अभी हमने ये ब्रैकेट नहीं खोला, अभी इसको खोलना पड़ेगा, तो माइनस का देखो कितना क्वेश्चन आपका पीछे मैच करने के चक्कर में, लेकिन आपको बताना पड़ेगा नहीं भाई जो हमारा आंसर आया वो ही आपका, वो भी आपका राइट आंसर है, वो तभी आपका प्रूव होगा जब मैं सोल्यूशन आपका एनसीईआरटी से मिलाऊंगी। तो ये अब सॉल्व करो तो ये आपका thirty two over one ninety two cos six x हो गया, फिर प्लस ये one upon one ninety two अंदर जा रहा है तो ये eighteen upon one ninety two cos square x हो गया, और ये क्या हो गया माइनस का forty eight upon one ninety two cos four x हो गया और माइनस का two upon one ninety two plus c हो गया। अब यहाँ पे देखो आप डिग्री के अकॉर्डिंग अरेंज करें, सबसे बड़ी डिग्री किसकी है, इसकी है, तो सिक्स को हम पहले लिखते हैं ना ताकि हमारा आंसर यहाँ पे इजी हो। तो देखो वन कैंसिल करो इसको, तो देखो थर्टी टू के टेबल में देखो सिक्स के टेबल में ट्वेल्व आता है, तो ये थर्टी टू से सीधा कैंसिल हो रहा है आपका सिक्स टाइम हो रहा है। देखो थर्टी टू इंटू सिक्स करो, सिक्स टू ट्वेल्व का टू कैरी वन थ्री सिक्स या एटीन और वन नाइनटीन, तो ये कैंसिल हो गया तो वन बाय सिक्स आ गया, तो ये तो हमारा यहाँ पे सॉल्व हो गया one by six cos six x हो गया। अब इसके बाद आपका कौन है, फोर है ना पावर, ये रही है आपकी फोर, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे देखो फोर्टी एट से कैंसिल हो रहा है, ये आपका यहाँ पर फोर टाइम हो रहा है। कैसे हो रहा है देखो एट फोर जा थर्टी टू का टू कैरी थ्री, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन हो गया, तो कैंसिल हो गया। तो ये लिख लो आप माइनस का one by four cos four x हो गया, ठीक है। अब आपके पास दो तो ये नंबर बच रहे हैं। अब देखो नंबर्स को आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, ये भी आपका कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट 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 सारे मिलकर के हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम यहाँ पे इसकी जगह पे सॉल्व करके पूरा का पूरा यहाँ पे क्या लिख देंगे, सी लिख देंगे। हमें आगे इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, नंबर्स को नहीं लिखने की जरूरत है, क्योंकि हम एक कांस्टेंट को एक सी से रिप्रेजेंट करें तो सी लिख दिया। अब यहाँ पे देखो ये स्क्वायर एक्स स्क्वायर एक्स है, तो ये आप देखो यहाँ पे नाइन की एटीन किसके टेबल में सिक्स टाइम आता है, ये थ्री के टेबल में, तो थ्री से कैंसिल करो। देखो थ्री के टेबल में कितनी बार आया, सिक्स टाइम। ये आप थ्री से कैंसिल करोगे तो थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री फोर जा ट्वेल्व हो गया। तो देखो ये six by sixty four cos square x, ये six by sixty four cos square x same है, ये माइनस का साइन के साथ है, ये प्लस का साइन के साथ है, तो ये पूरा का पूरा कैंसिल हो गया। तो मतलब हमारा फाइनल आंसर जो है यहाँ पे यही आ गया, ये रहा सिक्स। तो इससे पहले हमने किया था क्वेश्चन नंबर थ्री, वो कॉस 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 में था, ये साइन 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 में, तो जो प्रोसीजर वहां फॉलो किया था एज इट इज वैसा ही हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि ये तीनों टर्म जो है ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म ये प्रोडक्ट में है, तो हम u into v into w अगर है तो हम उसको इजीली यहाँ पे इंटीग्रेट नहीं कर सकते हैं। तो प्रोडक्ट को हमें क्या करना पड़ेगा, एडिशन में चेंज करना पड़ेगा। तो प्रोडक्ट टू एडिशन वाले जो हमारे फॉर्मूले थे ये वाले, ये चार फॉर्मूले हैं जो प्रोडक्ट को एडिशन में चेंज करते हैं, इनकी यूज लेकर के हमें इसको चेंज करना पड़ेगा, सिंगल सिंगल टर्म में बदलना पड़ेगा। तो यहाँ पे फॉर्मूला तभी लगता है जब आपका टू यहाँ पर हो, तो इसका मतलब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टू लाना पड़ेगा। तो टू आप यहाँ पे कैसे लेकर आओगे, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टू का डिवाइड करेंगे और टू का मल्टीप्लाई करेंगे, और वो जो फॉर्मूला है वो किन्हीं दो टर्म में ही लगता है, है ना। तो मैंने ये और ये ले लिया, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी दो साथ में यहाँ पे ले सकते हो, क्योंकि C प्लस डी है वहां पे, सॉरी ए प्लस बी है, डिवाइड में कुछ नहीं है तो वो एज इट इज रहेगा। तो कोई भी दो यहाँ पे आप इसको ले सकते हो। तो ये मैंने यहाँ पे लिया। अब आप इसमें क्या फॉर्मूला लगाओगे, two sine A sine B. Okay, तो two sine A sine B क्या होता है, cos A minus B minus cos आपका ए प्लस बी। ये अकेला फॉर्मूला है जिसमें माइनस पहले आता है और प्लस आपका बाद में आता है। तो लगाओ फॉर्मूला यहाँ पे, तो ये आपका कितना हो गया कॉस ए माइनस बी, तो ये आपका यहाँ पर हो गया एक्स माइनस का थ्री एक्स हो गया, फिर आपका बीच में माइनस और कॉस ए प्लस बी, तो ये आपका यहाँ पर हो गया कॉस एक्स प्लस आपका टू एक्स हो गया। अब प्रोडक्ट को हमने एड यहाँ पे सब्ट्रैक्शन में चेंज कर दिया, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, ब्रैकेट बना दोगे, क्योंकि अब ये दोनों से ही वहां पर मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। अब करो यहाँ पे ये one by two integration of cos कितना रह गया, एक्स में से थ्री एक्स में से एक्स गया तो टू एक्स बचा, लेकिन थ्री एक्स बढ़ा है तो साइन नेगेटिव आएगा, और ये आपका यहाँ पर क्या हो गया कॉस फोर एक्स हो गया, और ये आपका यहाँ पर साइन क्या रह गया टू एक्स रह गया, sine two x d x रह गया। तो कॉस माइनस थीटा क्या होता है, फॉर्मूले सारे याद होने चाहिए। कॉस माइनस थीटा आपका कॉस थीटा ही होता है, साइन माइनस थीटा माइनस का साइन थीटा होता है। तो ये आपका वन बाय टू हो गया इंटीग्रेशन ऑफ तो ये आपका यहाँ पर कॉस टू एक्स ही रह गया और ये आपका माइनस का कॉस क्या बन गया, फोर एक्स बन गया, है ना। तो ये फोर एक्स रह गया। और अब आपका यहाँ बाहर कौन है, साइन टू एक्स है, तो साइन टू एक्स को अब हम अंदर लेकर के जाते हैं। तो ये आपका हो गया one by two integration of cos two x sine two x और ये आपका डी एक्स। फिर आपका यहाँ पर हो गया माइनस का plus minus minus one by two cos two x sine two x हो गया। अब cos four x sine two x हो गया, तो ये आपका cos four x sine two x आपका डी एक्स हो गया। तो हमेशा यहाँ पे देखना ये वाला फॉर्मूला हम तभी लगाएंगे जब दोनों एंगल क्या हो, अलग अलग हो, है ना। ए अलग यानी यहाँ एंगल अलग होना चाहिए, यहाँ एंगल अलग होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो कॉस साइन तो चलो ठीक है, लेकिन दोनों के एंगल्स यहाँ पे क्या हो गए, सेम हो गए। तो जब आपके दोनों के एंगल सेम हो जाते हैं तो हम यहाँ पे कॉस टू एक्स वाला हमारे पास एक फॉर्मूला है वो यहाँ पे यूज कर, कॉस टू एक्स नहीं साइन टू एक्स वाला। क्या देखो यहाँ पे साइन टू एक्स वाला फॉर्मूला बताती हूँ मैं आपको। ये देखो ये अब साइन टू एक्स वाला फॉर्मूला है, ये दो यहाँ प्रोडक्ट वाली टर्म है उसको एक बना लेता है, two sine x cos x क्या हो जाता है, तो साइन टू एक्स हो जाता है। तो अब यहाँ पे देखो आपको यहाँ वापस क्या चाहिए, टू चाहिए, तो आपको यहाँ पे वापस, क्योंकि हमने जब इसको सॉल्व किया फिर से हमारे ये तीन थे तो दो दो के ग्रुप में आ गए। अब दो दो के ग्रुप को वापस एक एक के ग्रुप में बनाना पड़ेगा। तो यहाँ का लॉजिक अलग हो गया और यहाँ का लॉजिक अलग हो गया। यहाँ पे क्या हो गया, दोनों एंगल सेम हो गए, लेकिन अगर हम यहाँ देखो तो दोनों एंगल क्या है, डिफरेंट है। डिफरेंट है तो फिर से हम इस वाले मेथड में जाएंगे और सेम है, सेम है तो हम यहाँ पे किस में जाएंगे, साइन टू एक्स वाला फॉर्मूला बनाएंगे जो कि हमारा होता है two sine x cos x वाला, ये हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो अब इसके लिए हमें यहाँ फिर से टू चाहिए तो टू का मल्टीप्लाई करो तो हमारे पास एक वन बाय टू पहले से, एक वन बाय टू का हमने और मल्टीप्लाई किया और एक टू अंदर आ गया। तो अब ये हमारा सिंगल टर्म में चेंज हो जाएगा, टू कॉस टू एक्स और ये आपका साइन टू एक्स हो गया और ये आपका dx हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे भी आपको फिर से फॉर्मूला लगाना है, कौन सा, sine cos A sine B वाला। तो कॉस ए साइन बी वाला फॉर्मूला कौन सा आता है, तो यहाँ देखो कॉस ए साइन बी वाला फॉर्मूला होता है sine A plus B minus sine आपका ए माइनस बी। तो यहाँ पे भी अब आपको टू चाहिए तो यहाँ पे भी हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इंटू पहले टू का डिवाइड किया, टू का मल्टीप्लाई किया, तो ये आपका यहाँ पर फिर से क्या लगेगा, फॉर्मूला लगेगा दोनों का साइन वाला। ये भी फॉर्मूला ये इसमें लग जाएगा और इसका फॉर्मूला वो भी लिख लेती हूँ। तो ये वाला फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसका यहाँ, इसका यहाँ पे लिख दिया। तो ये क्या हो जाएगा, साइन ए प्लस बी, तो ये आपका साइन और ए कौन है, बी कौन है, तो ये दोनों ऐड हो गए। इधर साइन ए माइनस बी दोनों सब्ट्रैक्ट हो गए और यहाँ पे आपका साइन टू एक्स यहाँ डबल होगा तो यहाँ उसका आधा होगा, है ना। तो यहाँ पे एंगल क्या है, टू एक्स टू एक्स है, तो ये आपका साइन टू और एक्स की जगह पे आप टू एक्स लिख दो। ये यहाँ पर भी आप बहुत गलती करते हो, एंगल बनाना आपको नहीं आता है। यहाँ जितना भी होगा उसका डबल इधर होगा, तो यहाँ टू एक्स तो उसका डबल यानी यहाँ कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। तो बस अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये वन बाय फोर हो गया, integration of sine four x d x हो गया। तो जब तक सारे इंटीग्रेशन की फॉर्म में नहीं आते हम इंटीग्रेट नहीं करते हैं। तो अब ये डी एक्स और वन बाय फोर को भी लेकर जाते हैं, तो ये वन बाय फोर और आपका ये क्या हो गया, sine four plus two six x d x हो गया, माइनस माइनस आपका plus one by four integration of ये आपका साइन फोर एक्स में से टू एक्स गया तो ये आपका टू एक्स डी एक्स हो गया, ठीक है।
अब आपके यहाँ तीनों इंटीग्रेशन की फॉर्म में आ गए, अब उनको हम इंटीग्रेट करते हैं। तो ये आपका वन बाय फोर हो गया। साइन का क्या होता है, तो साइन का आपका होता है माइनस कॉस, तो ये माइनस कॉस फोर एक्स हो गया। और नीचे क्या आएगा, d by d x of four x हो जाएगा, तो ये आपका फोर हो गया। नीचे वाली टर्म में क्या था, d by d x of यहाँ पे जो भी टर्म है उसका डिफरेंशिएशन, तो ये आपका फोर हो गया। फिर माइनस का वन बाय फोर, अगेन आप साइन का करोगे तो साइन का माइनस का कॉस एक्स होता है, तो कॉस एक्स की जगह सिक्स एक्स हो गया। और d by d x of six x क्या होगा, सिक्स होगा, तो डिवाइड में आ गया। फिर आपका ये हो गया प्लस वन बाय फोर, तो इंटीग्रेशन ऑफ साइन क्या होगा, तो माइनस का कॉस टू एक्स हो जाएगा। और d by d x of two x क्या होगा, तो ये आपका टू हो जाएगा और ये आपका प्लस सी हो गया। चलो अब इसको सॉल्व करो, तो ये माइनस कॉस फोर एक्स और आ, आ, एक सेकंड रुको, देखो यहाँ भी वन बाय फोर है, यहाँ भी वन बाय फोर है, यहाँ भी वन बाय फोर है, तो क्यों ना हम यहाँ से वन बाय फोर को कॉमन ले लें, क्योंकि आपको तो पीछे से आंसर मिला करके दिखाना पड़ेगा ना। तो वन बाय फोर पीछे कॉमन लिया हुआ है, तो हमने यहाँ पे कॉमन लिख दिया। अब इसमें से देखो आपका यहाँ पर पॉजिटिव कौन सा वाला है, ये वाला पॉजिटिव वाला माइनस माइनस प्लस है, तो इसको मैं यहाँ पे पहले लिख लेती हूँ। तो ये क्या हो जाएगा वन बाय सिक्स, बस अरेंज करके हम लिख रहे हैं और कोई नया काम नहीं कर रहे हैं। तो ये one by six cos six x हो गया। फिर हम यहाँ पे किसको लिख रहे हैं, सिक्स के बाद फोर आता है तो ये लिख लेते, तो माइनस एक वन बाय फोर तो बाहर चला गया, तो ये आपका यहाँ पर हो गया one by four cos four x हो गया, और प्लस माइनस माइनस, तो ये आपका हो गया one by two cos two x हो गया, ठीक है, ये प्लस सी, तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया। इजी। तो बस आप फॉर्मूलेज को ध्यान में रखो, दिमाग में यही रखो कि कहाँ प्रोडक्ट को एडिशन में चेंज करना है, कहाँ पे सेम एंगल आने पे क्या करना है, डिफरेंट एंगल आने पे क्या करना है, कंसेप्ट क्लियर रखो। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन, ये भी हमारा सिक्स जैसे ही है, वहां पे दो तीन टर्म थी, यहाँ पे दो टर्म है। तो आप देखो दोनों के एंगल अलग है और साइन साइन है, तो वही आपका फॉर्मूला वही लगेगा, two sine A two sine A sine B वाला। तो two sine A sine B क्या होता है, cos A minus B minus cos आपका ए प्लस बी। तो अगेन यहाँ पे आपको टू चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा, टू से डिवाइड करना पड़ेगा, टू से आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो two sine four x sine eight x d x हो गया, ठीक है। चलो अब आप पहले फॉर्मूला लगा लो, तो वन बाय टू इंटीग्रेशन, तो ये आपका क्या हो जाएगा कॉस ए माइनस बी, तो यहाँ पे लिखो साइन, फिर आप लिखेंगे ए माइनस बी, तो ए माइनस बी ए कितना है, तो ये आपका फोर एक्स है और ये आपका एट एक्स है, ठीक है। फिर बीच में माइनस का साइन, फिर कॉस ए प्लस बी, तो ये आपका फोर एक्स प्लस यहाँ पे एट एक्स हो गया। फिर आप यहाँ पे डी एक्स रह गया तो डी एक्स लिख लिया। फिर one by two integration of four x में से एट एक्स गया तो कितना बचेगा, यहाँ पे माइनस का फोर एक्स बचेगा, जो बड़ा उसका साइन आएगा, और ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, कॉस ट्वेल्व एक्स हो गया, डी एक्स हो गया। बस अब साइन माइनस थीटा क्या होता है, तो साइन माइनस थीटा जो होता है वो माइनस का साइन क्या होता है, थीटा होता है। अच्छा मैंने यहाँ साइन क्यों लिखा है, तो कॉस आएगा ना, यस, कॉस लिखा हुआ ना फॉर्मूले में, मैंने क्या पता नहीं क्या गड़बड़ कर दिया, ठीक है, कॉस आ गया। तो यहाँ पे कॉस माइनस थीटा आएगा ना, फिर तो सब गड़बड़ हो गया। कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो one by two integration of ये आपका कॉस फोर एक्स हो गया, माइनस का कॉस ये आपका ट्वेल्व एक्स हो गया और ये डी एक्स हो गया। चलो अब हमको सेपरेट करते हैं, तो ये आपका बहुत इजी क्वेश्चन है, one by two integration of cos four x d x, फिर minus one by two integration of cos twelve x आपका डी एक्स हो गया, ठीक है। चलो अब इंटीग्रेट करो, तो इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स क्या होता है, तो इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स होता है हमारा साइन एक्स, तो ये आपका साइन फोर एक्स हो गया। फिर d by d x of four x क्या होता है, तो d by d x of four x four होता है, तो डिवाइड कर लिया। फिर आपका माइनस का one by two integration of cos क्या होता है, तो साइन होता है, तो साइन आपका ट्वेल्व एक्स हो गया। और d by d x of twelve x क्या होता है, तो ट्वेल्व होता है, तो हमने यहाँ पे डिवाइड कर लिया और ये प्लस सी हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ वन बाय टू बाहर है तो वन बाय टू को बाहर ले लेते हैं और बस हम आंसर जो पीछे हमारा है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे वन बाय अकॉर्डिंग ले लेते हैं। तो ये आपका ये हो गया और ये माइनस का वन बाय ट्वेल्व साइन आपका ट्वेल्व एक्स हो गया प्लस सी। इजी, कितना इजी हो गया है ना। तो ये देखो, ये इस तरह की गलतियां कभी कभी आप लोगों से भी हो जाती है, पता नहीं मैंने कैसे साइन यहाँ पे लिख दिया, बट अभी ध्यान रखना, अगर साइन लिख लेते तो ये पूरा यहाँ पे होके पूरा आंसर ही गलत हो जाता। क्वेश्चन नंबर एट, तो यहाँ से आपके क्वेश्चन थोड़े चेंज हो रहे हैं। अब यहाँ पे सारे क्वेश्चन आपको आगे जो भी मिलेंगे ना वो फ्रैक्शन की फॉर्म में मिलेंगे, यानी u अपॉन we की फॉर्म में मिलेंगे। तो देखो u अपॉन we को इंटीग्रेट करने का कोई मेथड नहीं है, जैसे हमारे पास डिफ्रेंशिएट करने का मेथड था इसमें नहीं है। तो यहाँ पे आप मेनली क्या करते हो, दो चीज यहाँ पे आप कर सकते हो। पहली चीज तो आप यहाँ पे ये कर सकते हो कि आप कुछ भी करके डिनोमिनेटर को यहाँ से हटा दो, ऊपर कोई ऐसी टर्म बनाओ कि डिनोमिनेटर आपका कैंसिल हो जाए। फर्स्ट थिंग आप यहाँ पे ये कर सकते हो। और दूसरा मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन यहाँ पे लगा सकते हो, अगर कहीं पे लग रहा है, जैसे कि हमने सेवन पॉइंट टू में किए थे यू अपॉन we वाले बहुत सारे क्वेश्चन किए थे, यहाँ पे हम वी को लेट करते थे, डिफरेंट we को टी लेट करते थे, डिफ्रेंशिएट करते थे, तो न्यूमरेटर आपका सारा यहाँ पर क्या हो जाता था, डी टी बन जाता था। इस तरह से हम क्वेश्चन को वन अपॉन टी में चेंज करके सॉल्व करते थे। तो अभी हमारे पास फॉर्मूलाज है, तो मैं आपको यहाँ पहले से कह रही हूँ कि मेन जो आप यहाँ पे formula one minus cos x one plus cos x अगर इस तरह की टर्म देखते हो तो हमारे पास यहाँ पे ये फॉर्मूला है। देखो कौन सा, ये वाला, ये देखो ये फॉर्मूला हमने पहले भी यूज किए हैं। तो वन माइनस कॉस एक्स क्या हो जाएगा, टू साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा। और ये one one minus cos two x, यहाँ पे एंगल क्या होता है, डबल होता है, जितना इसका आधा इधर स्क्वायर के पास होता है। तो one minus cos two x क्या हो जाएगा, टू साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा। One plus cos two x क्या हो जाएगा, टू कॉस स्क्वायर एक्स यहाँ पे हो जाएगा। तो फॉर्मूला दिमाग में है, क्योंकि मुझे यहाँ से दिमाग में एक ही चीज रखने की, डिनोमिनेटर को हटाना है। इंटीग्रेशन में हमेशा यही सोचना है कि डिनोमिनेटर को कैसे भी करके हटाना है। तो मैंने अगर न्यूमरेटर को इस फॉर्म में लिख दूं, ऊपर नेगेटिव है ना, इस फॉर्म में हो जाएगा डिनोमिनेटर इसमें, तो साइन अपॉन कॉस क्या हो जाएगा मेरा, टेन हो जाएगा। और टेन को मुझे यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना, इंटीग्रेट करना आता है, क्योंकि ये स्क्वायर है ना, तो स्क्वायर में टेन स्क्वायर हो जाएगा, टेन स्क्वायर को मैं वन माइनस सेक्स स्क्वायर करके सेक्स स्क्वायर माइनस वन करके सॉल्व कर सकती हूँ, है ना। तो फॉर्मूला आप दिमाग में रखो, 7.1 डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लग रहा, 7.2 ये आप, आपका यहाँ पे मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन नहीं लग रहा है क्योंकि 1 प्लस कॉस एक्स को आप लेट करोगे तो डिफरेंशिएट में ये कॉस साइन में बदल जाएगा और ऊपर हमारे पास साइन यहाँ पे है नहीं। इस तरह से आपको सोचना है ना, दिमाग को इस तरह से चलाना है। अब आप देख आओ 7.3 यानी फॉर्मूलाज लगा करके देखो तो फॉर्मूला लगाते हैं। तो मैंने आपके यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया, ये कॉस टू एक्स के फॉर्मूले जिससे हमें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की वैल्यू मिली है। तो न्यूमरेटर की वैल्यू क्या मिल रही है, देखो यहाँ जितना भी एंगल है उसका आधा यहाँ पे होता है, यहाँ टू एक्स था तो यहाँ एक्स था, ठीक है, तो जितना भी होता है उसका आधा हो जाता है। तो ये आपका two sine square theta by two हो गया। फॉर्मूले से हमारा काम कितना ईजी हो गया। और ये टू कॉस स्क्वायर आपका कितना हो गया, थीटा बाय टू है, टू से टू कैंसिल हो गया, ये डी एक्स हो गया। साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन स्क्वायर होता है, तो टेन स्क्वायर तो हम इससे पहले भी सॉल्व कर चुके हैं। टेन में हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं होता, हमारे पास कॉट स्क्वायर होता है और कॉसेक स्क्वायर होता है, यही दो होते हैं। टेन नहीं होता, सॉरी कॉट नहीं, हमारे पास सेक स्क्वायर होता है और कॉसेक स्क्वायर होता है। तो हम इसको सेक स्क्वायर का जिसका फॉर्मूला है उसी की फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, सेक स्क्वायर टेन थीटा कितना होता है, टेन स्क्वायर थीटा होता है sec square theta minus one, या one plus tan square theta equal to sec square theta होता है। तो यहाँ से sec square theta by two नहीं, सॉरी एक्स बाय टू है ना, फॉर्मूले में थीटा था तो थीटा लिख दिया, यहाँ हमारे पास क्वेश्चन में एक्स है तो एक्स लिखेंगे। Sec square x by two minus का वन डी एक्स हो गया। अब बस अंदर सेपरेट कर लो, तो ये आपका यहाँ पर हो गया sec square x by two d x minus integration of d x. तो सेक स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास में, टेन थीटा है ना, integration of sec square theta tan theta. तो यहाँ पे आपका हो जाएगा टेन एक्स बाय टू हो गया। अब एक्स बाय टू का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कितना आएगा, वन बाय टू आएगा। ये आप हमेशा ध्यान रखना, बहुत बार आप भूल जाते हो। D by d of x by two, one by two ले लिया बाहर, d by d x of x हो गया, डी बाई डी एक्स क्या होता है वन, तो ये वन बाय टू बच गया, और ये माइनस का सी, माइनस का एक्स और ये आपका plus c, integration of d x x होता है, ठीक है। अब इसको हम ऊपर ले जाते हैं, टेन टू ऊपर चला गया क्योंकि वन अपॉन टू था तो टू अपॉन वन हो गया, तो ये आपका tan x by two minus x plus आपका सी हो गया। ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, फाइनल आंसर हो गया। इजी ना, तो बस क्वेश्चन को देख करके आप समझो, क्योंकि ये एक्सरसाइज बहुत लंबी है, पैटर्न आप समझोगे तभी सॉल्व कर पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन देखें तो नाइन भी हमारा उसी तरीका, यहाँ पे भी आपका क्या है, डिनोमिनेटर है। अब डिनोमिनेटर को आप कुछ भी करके यहाँ से हटाओगे तभी आप इसको इंटीग्रेट कर पाओगे। तो देखो ऊपर साइन नहीं है, अगर मैं वन प्लस कॉस एक्स का डायरेक्ट फॉर्मूला तो you upon वाला है नहीं। अब सेवन पॉइंट टू के अकॉर्डिंग सोचे तो अगर मैं वन प्लस कॉस एक्स को टी लूं तब भी मेरा यहाँ पे आपका डी टी में क्या आएगा, साइन एक्स आएगा, तो ऊपर साइन एक्स हमारा नहीं है तो सब्स्टिट्यूशन मेथड भी नहीं लगेगा। थर्ड फॉर्मूले पे आते हैं, तो अभी जस्ट मैंने आपको यहाँ पे बताया ही था कि वन प्लस कॉस एक्स की जगह हमने क्वेश्चन में क्या रखा था अभी इससे पहले वाले में, जो फॉर्मूला हम रख सकते हैं वो रख सकते हैं, ठीक है। तो वन प्लस कॉस थीटा क्या था, two cos square theta by two, तो ये क्या हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर, यहाँ समझो अपने दिमाग में कैलकुलेशन करो क्या होगा, तो ये आपका two cos square x by two हो जाएगा। अब यहाँ तो एक्स है, यहाँ एक्स बाय टू है, तो कैंसिल तो होंगे नहीं, तो इसको भी कुछ चेंज करना पड़ेगा। तो ये हमारा कॉस एक्स है ना, इसको हम कॉस टू एक्स की तरह ट्रीट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जितना भी एंगल होता है आगे उसका क्या होता है, आधा हो जाता है। तो आप चाहो तो ये वाला फॉर्मूला रखो, आप चाहो तो ये वाला फॉर्मूला रखो, जो मर्जी आपकी फॉर्मूला ना वो आप यहाँ से रख सकते हो। आप यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला भी रख सकते हो, जो मर्जी चाहे इसमें से आप रख सकते हो, आपका आंसर यहाँ पे सेम ही आने वाला है। ये रखो, ये रखो, ये रखो। तो कॉस टू एक्स का मेनली आपको ये वाला फॉर्मूला याद रहता है, तो मैं ये वाला फॉर्मूला रखती हूँ। ये रखोगे तब भी होगा, ये रखोगे तब भी होगा, आप खुद ट्राई करके अभी इसको देखना। तो मैं ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे रख देती हूँ। तो कॉस टू एक्स क्या होता है, two cos square x minus one होता है, बट हमारे यहाँ पे एक्स है ना, तो कॉस एक्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, two cos square x by two minus one हो जाएगा। ठीक है, सोच लिया, ये सारी कैलकुलेशन हमने यहाँ पे दिमाग में कर ली। अब यहाँ पे देखो, अब हम इसको नीचे एक हो गया, ऊपर दो हो गए, सेपरेट सेपरेट करके सिंगल टर्म में बदल देंगे। ठीक है, तो ये फॉर्मूला लिख दिया, इसका फॉर्मूला यहाँ लिख दिया, इसका फॉर्मूला यहाँ लिख दिया। अब देखो उल्टा हो गया, अब नीचे वाली टर्म एक हो गई, ऊपर दो हो गई। अब इनको हम अलग अलग लिख सकते हैं, एक बार इसको इसके साथ लिख दिया, एक बार इसको इसके साथ लिख दिया। तो देखो टू से two cancel, cos square x by two से cos square x by two cancel, one time हुआ। तो ये यहाँ से तो आपका कितना बचा, वन बचा। फिर आप यहाँ वन बाय टू को अलग कर दो, मैं इस तरह से लिख देता हूँ। वन अपॉन कॉस का भी हमारे पास इंटीग्रेशन नहीं है, तो वन अपॉन कॉस को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, sec square x by two लिख सकते हैं। ये काम हमने यहाँ पे कर दिया। अब हमें इसका भी इंटीग्रेशन आता है और सेक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन भी यहाँ पर हमें आता है। तो बस अब हमारा काम इजी हो गया। बस सोचना ढंग से है। तो integration of one into d x, d x हो गया, माइनस वन बाई टू बाहर आ गया, इधर से इंटीग्रेशन आ रहा है, इधर से सेक आ रहा है, तो वन बाई टू बाहर हो गया, integration sec square x by two आपका क्या हो गया, डी एक्स हो गया। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या हो गया, यहाँ से एक्स हो गया, ये माइनस का one by two integration of sec sec square theta क्या होता है, तो integration of sec square theta हमारा यहाँ पर होता है टेन थीटा। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, टेन एक्स बाय टू हो गया। अब थीटा की जगह या एक्स की एक्स नहीं है, एक्स बाय टू है, तो d by d x of x by two करना पड़ेगा। तो वन बाय टू बाहर आ गया, d by d x of x one होता है, तो यहाँ पे हम वन बाय टू का डिवाइड कर देंगे और प्लस सी। तो देखो नीचे भी वन बाय टू है, ऊपर भी वन बाय टू, तो क्या, क्या हो गए, कैंसिल हो गए। तो x minus tan x by two plus c, ये हमारा इसका आंसर हो गया। तो बिना फॉर्मूला लगाए आप इसको सॉल्व कर ही नहीं यहाँ पे सकते थे। नाउ क्वेश्चन नंबर देखिए हम टेन, तो sine four x d x है। तो हमने जो फर्स्ट क्वेश्चन किया था उसमें हमारे पास क्या था, साइन स्क्वायर कुछ क्वेश्चन था टू एक्स प्लस फाइव था। तो वहां पर इस वाले फॉर्मूले के लिए हमारे साइन स्क्वायर में का इंटीग्रेशन में कोई फॉर्मूला नहीं होता, तो हमारे पास ये वाला फॉर्मूला था जिससे कि हमने इसमें चेंज करके और स्क्वायर को हटा करके इजीली हमने इसको इंटीग्रेट कर लिया। इधर वन बाय टू का अलग कर दिया, cos two x by two का अलग कर दिया। लेकिन यहाँ पे क्या करें, यहाँ पे तो हमारे पास पावर फोर है, अगर मैं वो वाला फॉर्मूला भी लगा दूं तो वहां पे कॉस फोर एक्स की पावर फोर इस तरह से करके मैं सॉल्व करना पड़ेगा, तो वो वहां पे पावर और बढ़ जाएगी ना, ए प्लस बी का होल स्क्वायर नहीं खोलते वैसे उसको खोलना पड़ेगा, तो वो और लेंथी हो जाएगा। तो फिर वो मेथड तो अभी यहाँ पे नहीं चलेगा, हमें पावर को तोड़ना पड़ेगा, हमें टू पावर सॉल्व करने आता, फोर नहीं आता।
तो पावर को हम कैसे तोड़ें कि मैं इसको यहाँ पे क्या करती हूँ, साइन स्क्वायर एक्स अलग कर देती हूँ और यहाँ पे मैं साइन स्क्वायर एक्स अलग कर देती हूँ। ठीक है, अब दोनों में सेम बात है, चाहे इसमें फॉर्मूला लगा इसमें दोनों जाकर के बाद में मल्टीप्लाई होंगे ना, तो मैं क्या करती हूँ इसको थोड़ा चेंज कर देती हूँ। आप यहाँ पे इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दो क्योंकि इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो मैं एक को तो यहाँ पे क्या करती हूँ, साइन ही रहने देती हूँ ना, इसको मैं चेंज कर देती हूँ। साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, one minus cos square theta होता है, तो मैंने यहाँ पे ये कर दिया। तो इस फोर को तोड़ तोड़ के मैंने स्क्वायर में बना दिया, तो ये क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर इंटू वन, तो ये आपका यहाँ पर साइन स्क्वायर एक्स हो गया, और ये इससे मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, तो ये आपका यहाँ हो जाएगा sine square x cos square x और ये आपका डी एक्स हो गया। ठीक है, अब क्या करें, तो यहाँ पे देखो पहले तो हम इनको सेपरेट कर लेते हैं, दोनों के लिए अलग अलग मेथड लगेंगे, तो ये हम कर लेते हैं। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, sine square x d x हो गया। तो ये तो हमारा क्वेश्चन वन जो हमने सॉल्व किया था उस तरह का यहाँ पर काम बन गया। और ये किसके जैसा बना, तो ये भी हमने पहले अभी सॉल्व किया हुआ। देखो माइनस इंटीग्रेशन ऑफ आपका क्या हो गया, sine square x cos square x d x हो गया। ठीक है, अब इसका काम तो हमें आता है, इसके लिए हमें हमारे पास फॉर्मूला है वो लिख लेते हैं। तो साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला आपका यहाँ पर क्या होता है, तो साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला हमारे पास होता है one minus cos two x by two, ये हमारे पास साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे देखो आप क्या करोगे, तो ये आपको ध्यान आना चाहिए, हमने इससे पहले आ, ये क्वेश्चन हम जब सॉल्यूशन कर रहे थे तो यहाँ पे इस तरह की टर्म आई थी, तो हमने कैसे सॉल्व किया था, मैंने आपको फिर से कहा था आप एंगल देखो, एंगल दोनों के क्या है, सेम है। जैसे ही आपको एंगल दोनों के सेम मिल जाते तो आप समझ लो कि two sine x cos x वाला फॉर्मूला यहाँ पे बन जाएगा। तो two sine x cos x आपका क्या होता है, तो two sine x cos x हमारा यहाँ पर होता है साइन टू एक्स, ये फॉर्मूला हमारा यहाँ पे बन जाएगा। तो साइन एक्स कॉस एक्स क्या करना है, स्क्वायर को ही तो बाहर लेना है, स्क्वायर बाहर ले लो, टू का मल्टीप्लाई कर लो, ये फॉर्मूला बन गया। अब साइन टू एक्स की पावर जो भी हो, ये स्क्वायर को तो हमें सॉल्व करने आता ही है, तो ये काम हमको यहाँ पे करना है। तो देखो ये आपका यहाँ तो सिंपल ही हो गया, ये इसमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा one minus cos two x by आपका टू हो गया और ये डी एक्स हो गया, यहाँ कुछ भी नहीं किया। यहाँ पे क्या किया कि हमने पहले स्क्वायर कॉमन ले लिया, तो ये आपका साइन एक्स कॉस एक्स का स्क्वायर बाहर आ गया। अब मुझे बताओ यहाँ पर कि मुझे इसको टू बनाना है, तो मैं वन बाय टू का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड करूंगी तो टू तो अंदर जाएगा नहीं। अंदर अगर किसी को जाना है तो जैसे मैंने यहाँ पे कॉमन लिया, अगर यहाँ टू स्क्वायर होता तो उसका भी स्क्वायर बाहर कॉमन होकर टू अंदर चला जाता है ना। तो एक्चुअल में मुझे यहाँ पे टू स्क्वायर का मल्टीप्लाई और टू स्क्वायर का डिवाइड करना पड़ेगा, तभी तो इसकी पावर बाहर जाएगी और ये अंदर जाएगा। इसी तरह से दिमाग, हमने वहां टू पावर थ्री का किया था, तो यहाँ पे इसको भी सेपरेट कर लो, तो ये one by two integration of d x हो गया, फिर minus one by two integration of का cos two x d x हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया, ये वन टू स्क्वायर यानी वन बाय फोर हो गया, इंटीग्रेशन ऑफ टू इसका अंदर चला गया।
तो ये आपका टू साइन एक्स क्या हो गया, कॉस एक्स हो गया। टू पे पावर टू है तभी अंदर गया, अकेला टू तो जा नहीं सकता था। ये डी एक्स और ये होल स्क्वायर हो गया। चलो अभी और देखो two sine x cos x की जगह रख देंगे हम साइन टू एक्स रख देंगे और साइन टू एक्स की जगह फिर ऐसा कर देंगे। तो ये आपका हम तब तक इंटीग्रेट नहीं करेंगे जब तक सब इंटीग्रेशन की फॉर्म में नहीं आ जाते। तो ये आपका cos two x d x हो गया, ये आपका one by four integration of, और ये कितना हो गया आपका साइन टू एक्स हो गया। तो मैं इसको यहाँ पे साइन स्क्वायर टू एक्स ही लिख लेती हूँ, है ना, एक स्टेप मैंने यहाँ पे कम कर दी। एक्चुअल में हुआ क्या है, ये साइन टू एक्स का क्या बन गया, होल स्क्वायर बना है। तो साइन टू एक्स के होल स्क्वायर को हम ऐसे लिख सकते हैं। अब फिर से ये साइन टू एक्स की फॉर्म में आ गया, तो साइन स्क्वायर की है ना, यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ एक्स है तो इसका डबल था, अब यहाँ टू एक्स है तो यहाँ पे उसका डबल यानी फोर एक्स हो जाएगा। बस ये एंगल्स के ध्यान रखो आप यहाँ पे। तो ये one by two integration of d x हो गया, minus one by two integration of cos two x d x हो गया, माइनस का one by four integration of क्या होगा, one minus cos two x होता है, तो टू और जो भी यहाँ पर है तो टू इंटू टू एक्स कितना हो गया, फोर एक्स हो गया, डिवाइडेड बाय आपका टू, ये हो गया हमारा यहाँ पे डी एक्स। ठीक है, अब इसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, सेपरेट करो, फिर हम एक साथ करेंगे। तो one by two integration of d x minus one by two integration of आपका cos two x d x, फिर माइनस फोर इंटू टू तो वन बाई एट इंटीग्रेट वन है ना, तो वन बाई टू था तो one by two into one by four one by eight हो गया और इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स हो गया, minus minus plus integration of आपका कितना हो गया, इसका भी वन बाई टू, इसके भी नीचे यहाँ वन बाई टू हो गया, cos four x d x हो गया। चलो अब हमारे पास सब सॉल्व, सबका मेथड हमें इंटीग्रेट करना आता है। तो ये हो गया, एक्स का करोगे, डी एक्स का करोगे तो कितना हो गया, एक्स बाय टू हो गया। ठीक है, फिर minus one by two cos two x का करोगे तो कितना आएगा आपका, साइन टू एक्स आएगा, और टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन करने पर टू आएगा तो टू से डिवाइड करेंगे। फिर माइनस का one by eight integration of d x करोगे तो ये आपका यहाँ पर एक्स आ जाएगा। फिर plus one by two cos four x का करोगे तो साइन फोर एक्स हो जाएगा, और d by d x of four x four होता है तो नीचे आपका फोर आ गया, प्लस आपका क्या हो गया, सी हो गया। ठीक है, नाउ अब यहाँ पे देखो ये वाली सेम टर्म है, ये वाली और ये वाली, इन दोनों को हम साइड में सॉल्व कर लेते हैं। तो ये x by two minus x by eight हो गया, दोनों का एलसीएम लोगे तो क्या आएगा एट, टू के टेबल में एट आया फोर टाइम, तो यहाँ फोर एक्स माइनस एक्स हो गया, यानी कि ये कितना हो गया थ्री एक्स बाई एट हो गया। ठीक है, तो यहाँ मैं डायरेक्ट लिख लेती हूँ, तो ये आपका यहाँ पे कितना आंसर आ गया थ्री एक्स बाई एट हो गया। फिर आपका आ, यहाँ पे ये वाला पहले प्लस वाला ये कोई भी लिख लो, माइनस है तो माइनस ये आपका वन बाय फोर और ये कितना हो गया आपका साइन टू एक्स हो गया, और ये कितना हो गया फोर टू जा यहाँ पर एट हो गया। एक सेकेंड, यहाँ पे मैंने टू क्यों लिखा, यहाँ तो एट आएगा ना, ये देखो फोर इससे मल्टीप्लाई होगा तो एट इसके नीचे भी गया, इसके यहाँ यहाँ एट आएगा, तो एट फोर जा कितना हो गया आपका यहाँ थर्टी टू हो गया, यहाँ एट आना चाहिए।
ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर हो गया थर्टी टू, तो one by thirty two sine four x plus c, this is your final answer. Now question number देखो इलेवन, तो क्वेश्चन इलेवन बिल्कुल हमारा टेन जैसे, यहाँ कॉस फोर टू एक्स निकालना है, यहाँ साइन फोर एक्स है ना। तो ये हमने जैसे इसको ब्रेक करके किया, इसको भी हम बिल्कुल वैसे ही करेंगे, बट यहाँ एक्स था तो एक्स से रिलेटेड फॉर्मूले लगे, यहाँ टू एक्स है तो टू एक्स से रिलेटेड फॉर्मूलाज यहाँ पर लगेंगे। तो हमने इनको पहले टू पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक पा, आ, पा, इस फोर पावर को हमने टू पार्ट में डिवाइड किया, टू अलग कर दिया, टू अलग कर दिया। अब यहाँ पे देखो एक को हम एज इट इज रहने देते हैं, इसकी हम यहाँ पे वैल्यू को चेंज कर देते हैं, कुछ ऐसी वैल्यू चेंज करें ताकि ये इजी हो जाए। तो कॉस स्क्वायर टू एक्स का तो अभी हमारे पास यहाँ फॉर्मूला नहीं, मैं इसको यहाँ पे क्या करती हूँ कि मैं वो वाली आइडेंटिटी लगाती हूँ, cos square theta plus sine square theta equal to one, ठीक है। तो हमने पीछे भी वही किया था, तो ये क्या हो जाएगा, मुझे वन चाहिए एक्चुअल में, ताकि वन से मल्टीप्लाई होकर इसमें कुछ आ, करना ना पड़े, ये एक थोड़ा सेपरेट हो जाए। तो ये आपका यहाँ पर कॉस स्क्वायर टू एक्स हो गया, और ये यहाँ पे one minus sine square theta होता है ना, कॉस स्क्वायर थीटा क्या होता है, one minus sine square theta होता है, तो ये one minus sine square two x d x हो गया। तो ऐसा करने का क्या रीजन है, तो देखो इस ब्रैकेट को ओपन करके देखो, तो cos square two x into one, ये आपका यहाँ पर कॉस स्क्वायर टू एक्स हो गया, फिर माइनस दिस इंटू दिस, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया कॉस स्क्वायर टू एक्स, और ये आपका साइन स्क्वायर टू एक्स हो गया। तो इससे क्या मुझे मिल गया, वही two sine theta cos sine two x का मुझे यहाँ पे फॉर्मूला मिल गया। तो वो थोड़ा सा ध्यान में रख करके मैंने इसको यहाँ पे सॉल्व किया। अब हम क्या करते हैं, इसके लिए अलग फॉर्मूलाज लगेंगे, इसके लिए अलग लगेंगे, तो हम दोनों को यहाँ पे सेपरेट कर देते हैं। तो ये आपका cos square two x d x हो गया, और यहाँ पे भी इंटीग्रेशन ऑफ आपका ये कितना हो गया कॉस स्क्वायर टू एक्स, और ये आपका साइन स्क्वायर टू एक्स, और ये आपका डी एक्स हो गया। तो यहाँ पे तो आपको पता ही है कि कॉस स्क्वायर थीटा का कौन सा फॉर्मूला होता है, तो कॉस स्क्वायर थीटा अगर हमें दिया हुआ, अगर हमें कॉस स्क्वायर का हम सीधा इंटीग्रेशन नहीं कर सकते तो हम कॉस स्क्वायर को इस फॉर्मूले से क्या कर देते हैं, सिंपल टर्म में हम चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ एक्स है तो यहाँ टू एक्स हो गया, अब यहाँ टू एक्स तो वहां कितना हो जाएगा आपका फोर एक्स हो जाएगा। फॉर्मूला साथ ध्यान रखो बस। तो ये आपका इंटीग्रेशन ऑफ ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा one plus cos four x by आपका टू हो गया, और ये dx हो गया। और यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे हम स्क्वायर कॉमन लेंगे। अच्छा, कॉमन लेने से पहले देखो हम यहाँ पे, क्योंकि मुझे इसको ये वाला फॉर्मूला लगाना है, इसके लिए मैंने क्या सोच रखा है कि two sine x cos x equal to मेरा क्या होता है साइन टू एक्स होता है, ये मेरा फॉर्मूला था। तो यहाँ टू चाहिए, तो यहाँ से टू कॉमन ले, यहाँ से टू कॉमन ले, तो एक्चुअल में यहाँ पे किसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हमें टू स्क्वायर का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब टू स्क्वायर होगा तभी तो इसकी पावर, इसकी पावर, इसकी पावर, तीनों की पावर यहाँ पे क्या आएगी हमारी कॉमन आएगी। तो बस दिमाग में ऐसा रखते हुए आपको यहाँ पे चलना है। तो यहाँ पे मैं क्या कर देती हूँ कि यहीं पे अभी हम क्या कर लेते हैं, टू स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर लेते हैं और टू स्क्वायर से यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो अब ये मेरा बाहर तो क्या हो गया वन बाय फोर हो गया, और यहाँ पे अब इन तीनों में से टू कॉमन ले लो, तो ये पावर कॉमन लेने, तो two cos two x साइन टू एक्स और स्क्वायर हमारा बाहर आ गया, ये हमारा क्या हो गया, डी एक्स हो गया। तो अब इसको भी हम क्या कर लेते हैं, इसको पहले अलग अलग कर लेते हैं। तो ये one by two integration of d x हो गया, क्योंकि टू इसके नीचे भी इसके नीचे भी, तो वन बाय टू कॉन्स्टेंट है, बाहर चला गया। फिर यहाँ पे भी वन बाय टू बाहर और ये आपका cos four x d x हो गया। फिर माइनस का वन बाय फोर, ये आपका किसका फॉर्मूला बन जाएगा, तो ये आपका बन जाएगा साइन टू एक्स का स्क्वायर। अब चाहे स्क्वायर होल स्क्वायर करके लिखो या यहाँ करके लिखो, एक ही बात है। तो यहाँ करके लिखने में क्या है कि अब आपको पता चलेगा कि साइन स्क्वायर का भी इंटीग्रेशन नहीं होता है, तो साइन स्क्वायर को हमें वापस चेंज करना पड़ेगा। तो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर को चेंज करने का हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, ये वाला कॉस की फॉर्म में, यहाँ प्लस आता है यहाँ माइनस आता है, हम ये वाला फॉर्मूला लिख देंगे। तो यहाँ एक्स होता है तो उसका डबल यहाँ पे होता है, तो यहाँ टू एक्स तो उसका डबल वहां कितना हो जाएगा आपका फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है। नहीं यहाँ पे टू एक्स थोड़ी ना आएगा, देखो यहाँ एक्स तो यहाँ टू एक्स है ना, इसका डबल है, तो यहाँ टू एक्स तो इसका डबल यहाँ पे फोर एक्स आएगा, और वहां पे फोर एक्स का भी डबल कितना हो जाएगा, एट एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये फोर था, फोर का डबल यहाँ एट करके लिख दिया, one minus cos eight x upon two कर दिया, इसका फॉर्मूला यहाँ लगा दिया। अब कुछ नहीं किया, इसको भी दो अलग अलग, क्योंकि अभी भी इसका हम डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, इसको ब्रेक किया तो टू इसके नीचे या फोर टू से आपका क्या हो गया, एट हो गया, तो एट इसके नीचे भी आ गया, इसके नीचे भी आ गया, तो ये वन बाई एट अलग ले लिया इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, और यहाँ पे वन बाई एट अलग लिया cos eight x d x हो गया। अब आपको यहाँ पे सबका इंटीग्रेशन पता है, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होता है, तो एक्स होता है, तो ये आपका एक्स बाई टू हो गया। फिर आपका ये one by two integration of cos क्या होता है, तो आपका इंटीग्रेशन ऑफ कॉस होता है साइन एक्स, तो ये आपका साइन एक्स की जगह फोर एक्स तो फोर एक्स, और फोर एक्स का डिफ्रेंशिएशन करके डिवाइड तो फोर आ जाएगा। फिर माइनस का one by eight integration of d x क्या होता है, तो एक्स होता है, तो हमने यहाँ एक्स कर दिया। फिर आपका plus one by eight integration of cos क्या होता है, तो साइन होता है, तो ये साइन एट एक्स हो गया, और d by d x of eight x क्या होगा, एट होगा, तो ये यहाँ पे हो गया, और ये प्लस आपका सी हो गया। बस अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको सिर्फ सॉल्व करना है। तो देखो ये और ये दोनों आपके यहाँ पे क्या होंगे, सॉल्व होंगे, ओनली ये दोनों सॉल्व होंगे, तो सॉल्व कर लो। तो ये x by two minus x by eight हो गया, एट हमारा एलसीएम आ गया, टू के टेबल में एट आता है आपका फोर टाइम, तो फोर एक्स माइनस एक्स हो गया, यानी कि ये आपका कितना हो गया यहाँ पर थ्री एक्स बाई कितना हो गया, एट हो गया। तो बस अब यहाँ पे लिख लेते हैं इसकी जगह पे, तो ये आपका यहाँ पर कितना हो गया, इन दोनों को सॉल्व किया तो हमारा थ्री एक्स बाई कितना आया, एट आया, प्लस फोर टू जा एट, तो वन बाय एट आपका कितना आया, साइन फोर एक्स आया, और ये एट एट जा कितना हो गया, सिक्सटी फोर, तो वन बाय सिक्सटी फोर ये आपका कितना आया, साइन एट एक्स आया, और ये plus this is your final answer. Easy. तो बस आपका पावर टू आता है तो सीधा फॉर्मूला लगा देना है, पावर फोर आता है तो दो दो के टुकड़े में तोड़ करके फिर हमें फॉर्मूलाज यहाँ पे लगाना है। Now next question number twelve, sine square x upon one plus cos x. Integration में u upon we है, डिनोमिनेटर को हमें यहां से क्या करना है, हटाना है।
तो आपके दिमाग में वही आ रहा होगा कि मैम साइन स्क्वायर एक्स है तो हम वही वाला फॉर्मूला लगा लेते हैं जिसमें हम स्क्वायर को हटाते हैं कि one minus cos two x by two कर देते हैं, ये वाला फॉर्मूला लगा लें। लेकिन अगर आप इसको one minus cos two x by two करोगे तो एंगल अलग अलग हो जाएंगे, यहाँ टू एक्स हो जाएगा, यहाँ एक्स हो जाएगा, तो सॉल्व नहीं होगा। तो साइन स्क्वायर को हटाने के या कॉस स्क्वायर को हटाने के हमारे पास दो तरीके हैं। एक तो आपकी ये वाली आइडेंटिटी है, कौन सी वाली, यही वाली दोनों की, कि साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर को इस आइडेंटिटी से हटा सकते हैं, या फिर आपने जो class 10th में आइडेंटिटी पढ़ी थी कि sine square theta plus cos square theta equal to one, इस आइडेंटिटी से भी हम हटा सकते हैं। अब ये दिमाग में क्यों आई, देखो इससे एक तो हमारा एंगल चेंज नहीं होगा, इधर एक्स है तो एक्स का एक्स ही रहेगा, और ये one minus cos square theta हो जाएगा, तो a square minus b square क्या होता है, a plus b a minus b, तो उस ए प्लस बी से ये ए प्लस बी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। इस तरह से अब हमने पूरा सोच लिया, समझ लिया, अब हम क्वेश्चन को अप्लाई करते हैं, मतलब ये मेंटल कैलकुलेशन कर ली और अब इसके लिए देख रहे हैं, तो ये आपका यहाँ उधर चला जाएगा तो one minus cos square x हो गया और नीचे क्या हो गया वन प्लस कॉस एक्स, क्योंकि हमारे पास स्क्वायर को हटाने के दो ही फॉर्मूले हैं, उसमें से ये वाला लगाने से हमारा काम इजी हो रहा है तो हमने ये वाला काम कर लिया। चलो a square minus b square क्या होता है, तो ए स्क्वायर माइनस बी होता है a plus b a minus b, तो one minus cos x a minus b, one plus cos x आपका ए प्लस बी और डिवाइडेड बाय आपका one plus cos x d x हो गया। देखो वन प्लस कॉस एक्स से one plus cos x cancel हो गया, क्वेश्चन देखो कितना इजी हो गया ना। कभी कभी आप बच्चे लोग क्या करते हो कि क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड बना देते हो, जबकि वो होता बहुत ईजी है। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स हो गया minus integration of cos x d x हो गया, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपका क्या होता है, एक्स होता है, इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स क्या होता है, साइन एक्स होता है। तो ये आपका यहाँ पे आ गया आंसर, कितना इजी हो गया है ना। चलो next question, now question number thirteen देखते हैं। तो थर्टीन हमारा सबसे इजी है। देखो u अपॉन we है, u अपॉन we है तो हमें कुछ भी करके डिनोमिनेटर को यहां से हटाना, यही हमारा दिमाग में कैलकुलेशन चलनी चाहिए। अब कैसे हटाएं, तो आप यहाँ देखो ऊपर cos 2x है, cos 2 अल्फा है। अब यहाँ पे x ही वेरिएबल है क्योंकि हम x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं, अल्फा यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है ना। अल्फा का वेरिएबल मत मान लेना, वेरिएबल हमारे ओनली x एंड y ही आएंगे, otherwise alpha beta gamma A B C L M N P Q R जो भी होंगे वो सारे आपके यहाँ पे क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे। तो यहाँ पे क्या करें, हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं। हमारे पास cos 2x के अंदर तीन चार फॉर्मूला है, लेकिन क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर में cos है तो हम ये वाला फॉर्मूला लगा लेते हैं। तो उससे क्या हो जाएगा कि हमारा कुछ सॉल्व होने करेगा। थोड़ा सा आप कैलकुलेट करो, दिमाग से फॉर्मूला रखो, देखो वन से वन कैंसिल हो रहा है, ऊपर cos square a square minus b square बन रहा है, तो a plus b a minus b से नीचे का ए माइनस बी हमारा कैंसिल हो जाएगा। सोचो ऐसे दिमाग में ऐसे चलाने की कोशिश करो। तो यहाँ पे देखो ये हमारा क्या बन रहा है फॉर्मूला, cos 2x क्या हो जाएगा, तो two cos square x minus one, ठीक है, फिर माइनस cos 2 अल्फा क्या होगा, तो two cos square alpha minus one हो जाएगा, और डिनोमिनेटर जो आपका है वही रहेगा, cos x minus cos alpha हो जाएगा। फिर ये dx आपका यहाँ पर एज इट इज।
ठीक है, तो दोनों की जगह रख दिया। अब हम यहाँ पे ब्रैकेट ओपन करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा two cos square x minus one minus plus minus two cos square alpha minus minus plus का वन और डिवाइडेड बाय वही कॉस एक्स माइनस का आपका कॉस अल्फा हो गया। माइनस वन से प्लस वन आपका यहाँ पे क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब ऊपर क्या बचा, देखो ऊपर टू इसके पास भी इसके पास भी, तो टू तो हम यहाँ पे बाहर ले लेते हैं। तो क्या बचा आपका कॉस स्क्वायर एक्स माइनस आपका क्या बचा, कॉस स्क्वायर अल्फा बचा, और ये आपका क्या है cos x minus cos alpha d x हो गया। तो ये इसको a square minus b square है, तो आपका क्या बन जाएगा a plus b a minus b बन जाएगा। तो ये हमारा इस फॉर्मूले में सॉल्व करें, a square minus b square, तो a plus b a minus b हो गया। तो चलो करो इसको सॉल्व। तो ये आपका यहाँ पर हो गया cos x plus cos alpha, और ये आपका यहाँ पर हो गया cos x minus cos alpha divided by cos x minus cos alpha हो गया। तो देखो इस ब्रैकेट से ये ब्रैकेट पूरा क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब आपका यहाँ क्या बचा, two integration of cos x d x कर लेते हैं, और आ, हम क्या करें, टू को अंदर ले जाएं या बाहर ही रहने दें, चलो बाहर ही रहने देते हैं। प्लस अब यहाँ पे देखो आप क्या गलती करोगे, मैंने आपको अभी ऊपर बताया कि अल्फा कांस्टेंट है, मतलब अल्फा आपको थर्टी डिग्री फोर्टी डिग्री ऐसे कुछ वैल्यू दी हुई है ना, एक कांस्टेंट वैल्यू है। तो इसका मतलब हम कॉस अल्फा कांस्टेंट है तो उसको बाहर रखेंगे और इंटीग्रेशन ऑफ डीएक्स करेंगे। लेकिन मान लो कि 99% बच्चे इसको भी कॉस अल्फा का इंटीग्रेशन साइन अल्फा करके यहाँ लिख देंगे और आंसर गलत कर देंगे। तो ये अल्फा है, ये कांस्टेंट है, आप एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन कर रहे हो तो अल्फा यहाँ पर कांस्टेंट है। तो ये टू हो गया। फिर आपका ये इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स क्या होता है, तो इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स आपका यहाँ पर होता है साइन एक्स। फिर आपका ये हो गया कॉस अल्फा, और इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होता है, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपका यहाँ पर हो जाएगा एक्स, ठीक है, और ये प्लस आपका सी हो गया। तो इसको थोड़ा सा अरेंज करके लिख लेते हैं। ये आपका यहाँ पर हो जाएगा two sine x plus x cos alpha plus आपका सी हो गया। This is your final answer. Now देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो फोर्टीन में क्या है आपका cos x minus sine x और डिवाइड में one plus sine two x. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, डिनोमिनेटर को हटा देना है। अब ऐसा क्या करें कि हमारा डिनोमिनेटर यहाँ से हट जाए, ठीक है। अब ऊपर तो देखो सिंपल है, अगर इसमें मैं कोई फॉर्मूला भी लगा दूं तो ये एंगल आपके आधे हो जाएंगे, तो हम इसको कंपेयर नहीं कर पाएंगे। बट यहाँ पे देखो आपका क्या है, साइन टू एक्स है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे टू एक्स का वैल्यू रखते हैं। तो साइन टू एक्स का हमारा सिंपल सा फॉर्मूला है two sine x cos x. भाई हमारे पास सबसे इजी फॉर्मूला तो यही है, दूसरा तो हमारे पास टेन में है ना, सिंपल ये वाला फॉर्मूला है, तो वो रख के देखते हैं, फिर आगे सोचेंगे क्या होगा। तो ये आपका यहाँ पर कितना हो गया, कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स है, और ये वन प्लस आपका यहाँ पर क्या हो गया, Two sine x cos x हो गया, ठीक है। आप यहाँ पे देखो कुछ दिख रहा है, ये वन है तो ये टू ए बी है। अगर मैं वन की जगह एक बार तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दो, क्योंकि ना इसको प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी। तो इस वन की जगह पे मैं क्या ऐसे रख सकती हूँ, देखो कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स हो गया, तो मैं इस वन की जगह पे रख सकती हूँ cos square x plus sine square x, क्योंकि cos square theta plus sine square theta कितना होता है हमारा, वन होता है। क्योंकि मैं यहाँ पे ऐसा क्यों कर रही हूँ वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो ये आपका क्या हो गया, two sine x cos x हो गया और ये डी एक्स हो गया। तो ये यहाँ पे देखो a square plus b square plus two a b, तो ये आपका यहाँ पर हो गया है ए प्लस बी का क्या हो गया, होल स्क्वायर हो गया। तो ये cos x plus sine x का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। अब यहाँ पे देखो अगर आपको 7.2 एक्सरसाइज याद है तो वहां पे हमने इस तरह के क्वेश्चन किए थे कि हम नीचे वाले को t मानते थे, उसका डिफरेंशिएशन करते थे, तो ये पूरा हमारा क्या होता था, dt हो जाता था। तो वही काम हमारा यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि ये किसी भी फॉर्मूले से आपका कैंसिल नहीं हो रहा है, तो हमें बस इसको इस तरीके में चेंज करना है कि हम इसको ईजी इंटीग्रल फॉर्म में हम इनको चेंज करना है कि ईजी हम इसका इंटीग्रल कर सकें। तो बस यही मुझे यहाँ पे दिखा कि भाई इसको खोल लेते हैं, वन की वैल्यू रख के नीचे होल स्क्वायर करके, न्यूमरेटर में कुछ नहीं कर सकते तो डिनोमिनेटर को ऐसा कुछ लेकर के आते कि ये सॉल्व हो जाए। तो अब यहाँ पे हम लगा रहे हैं मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन, तो हम डिनोमिनेटर को ही लेट करते हैं। तो let cos x plus sine x equal to आपका क्या है यहाँ पे टी है। तो अब आप इसको यहाँ पे क्या करोगे, डिफ्रेंशिएट करो, d by d x of cos x क्या होता है, तो माइनस का साइन एक्स होता है, d by d x of sine x क्या होता है, तो कॉस एक्स होता है, और ये आपका डी एक्स हो गया और ये आपका डी टी हो गया। तो देखो cos x positive sine x negative, तो इसमें वैल्यू आपकी यहाँ पे आ जाएगी। आप चाहो तो इसको ऑर्डर चेंज करके भी यहाँ पे लिख सकते हो। तो न्यूमरेटर तो पूरा आपका यहाँ पर क्या हो गया, dt हो गया। तो ये आपका इधर हम लिख लेते हैं dt, वन अपॉन नीचे इसकी वैल्यू कितनी हमने ली थी, टी ली थी, तो ये क्या हो गया आपका टी स्क्वायर हो गया। तो वन अपॉन टी स्क्वायर को इंटीग्रेट करने का कोई मेथड हमारे पास नहीं है, तो टी को हमें ऊपर ले जाना पड़ेगा। टी की पावर माइनस टू कितना हो गया आपका dt हो गया। करो अब इसको इंटीग्रेट, ये तो बहुत ईजी हो गया, टी की power minus two plus one, फिर minus two plus one plus आपका सी हो गया। तो माइनस टू प्लस वन यानी टी की पावर माइनस वन, नीचे भी माइनस वन प्लस आपका सी हो गया। तो माइनस को ऊपर लेके चले जाओ, माइनस को नीचे लिखो ऊपर लिखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। टी की पावर माइनस वन जब नीचे आएगा तो टी बन जाएगा, प्लस सी हो गया। अब आप यहाँ पे क्या करोगे, टी की वैल्यू रख दो, तो टी की वैल्यू आपकी कितनी थी जो आपने मानी थी, cos x plus sine x plus आपका सी हो गया, ठीक है। तो ये हमारा काम हो गया। तो ये थोड़ा सा आपको इसको प्रैक्टिस की जरूरत है कि यहाँ पे हम कैसे डिनोमिनेटर को या इस, इस फॉर्म को, ये जो क्वेश्चन है हम उसको इजी इंटीग्रल फॉर्म में कैसे चेंज करें, तो ये हो गया। तो इंपॉर्टेंट लिखने से आपका यहाँ पे क्या होगा कि 7.3 एक्सरसाइज में अगर मान लो 30 क्वेश्चन है, 30 में से कहीं 5 पे इंपॉर्टेंट लगा है, तो उन 5 को आपको अच्छे से प्रैक्टिस करने की जरूरत है। या आप उसको एक्चुअल में आप क्वेश्चन को क्या कर रहे हो, कैटेगराइज कर रहे हो।
Now question number 15, integration of tan cube 2x sec 2x है। दोनों के पास यहाँ पे क्या है, एंगल आपके सेम है। अब अगर आपके दिमाग में फॉर्मूला है तो फॉर्मूला है तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि इंटीग्रेशन, हमने 7.1 एक्सरसाइज में पढ़ा था कि integration of sec x tan x यहाँ पे क्या होता है, integration sec x tan x होता है sec x plus आपका c होता है। तो मतलब इसमें से एक tan इसको दे देंगे तो tan x sec x equal to आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रेशन हमें पता है। अब बच गया कौन आपका, tan square x यहाँ पे बच गया। तो उसका देखते हैं हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि हम इसमें से tan को एक अलग करते हैं, tan 2x को अलग करते हैं और tan square 2x को अलग करते हैं, और हमारा sec 2x यहाँ पर है ही है, है ना। तो ये दोनों जब मिल जाएंगे तो ये आइडेंटिटी यहाँ पे लग जाएगी। बट ये तीनों क्या है, प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट में हम इस तरह से काम नहीं कर सकते कि भाई दो में आइडेंटिटी लगा, दो में हम इंटीग्रेशन कर दें, तीसरे को छोड़ दें। तो कुछ न कुछ यहाँ पे करना पड़ेगा, इस टेन स्क्वायर का कुछ न कुछ करना पड़ेगा। तो आपने पहले भी किया था यहाँ पर क्वेश्चन टेन स्क्वायर के अंदर कि हम टेन का नहीं कर सकते, बट टेन का जब हम चेंज करते हैं कि one plus tan square theta equal to sec square theta होता है, तो integration of sec square theta हमें यहाँ पे पता है कि integration of sec square theta क्या होता है, तो वो आपका टेन एक्स प्लस सी होता है। तो ऑब्वियस तो अच्छा है, इसको हम यहाँ पे सेक में चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो इनको साथ में लिख लेते हैं हम, tan two x sec two x इसको साथ में लिख लेते हैं, और इसकी जगह हम लिख लेते हैं sec square x minus sec square two x minus one हो गया, और ये डी एक्स हो गया। तो अब तो ये दो टर्म लेकर आएगा, जब आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो एक टर्म आपकी यहां से मिलेगी, एक टर्म आपकी वन से मिलेगी। तो ये हमने इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आपका कितना हो गया, टेन टू एक्स हो गया, फिर आपका ये सेक टू एक्स हो गया, फिर आपका यहाँ से इधर से एक और आ गया सेक स्क्वायर टू एक्स आ गया, और ये डी एक्स हो गया। फिर माइनस इंटीग्रेशन ऑफ, अब दोनों वन से मल्टीप्लाई हुआ तो ये आपका tan two x sec two x d x हो गया। तो देखो ये तो हमारा सॉल्व हो गया, integration of tan x sec x tan x क्या होता है, तो सेक एक्स प्लस सी होता है, तो ये तो डायरेक्ट इंटीग्रेट हो गया। अब इसका क्या करें, ये तो हमारे हमने तीन लेकर के चले थे, वापस आपके तीन में आ गया। तो आप सोचो अगर आप d by d x of यहाँ पर, हम मैं वही मेथड सोच रही हूँ जो मैंने लिया था, d by d x of अगर आप सेक एक्स लेते हो तो यहाँ पे क्या होता है, तो डिफ्रेंशिएशन हम यहाँ पे करते हैं सेक एक्स का, तो क्या आता है, सेक एक्स टेन एक्स आता है, यही आता है ना। तो देखो अगर मैं यहाँ पे इसको टी मान लेती हूँ, किसको भी, चलो इसको टी मान लेते हैं ना, टी मान लेते तो हम यहाँ पे क्या होगा, एक टेन एक्स ये रहा, एक इसमें से आपका सेक एक्स हो जाएगा, और उन दोनों का यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमें डिफ्रेंशिएशन मिल रहा है। अगर मैं इसको यहाँ पे टी मानती हूँ या इसमें से किसी एक को भी टी मानती हूँ तो ये जो दो टर्म आ रही है उनका डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे हमें मिल रहा है, मिल रहा है ना, सेक एक्स टेन एक्स हमें मिल रहा है, तो इसका मतलब ये आपका मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन से यहाँ पर हो जाएगा, ये डायरेक्ट हो रहा है। अब इसके लिए हमें लेट करना पड़ेगा, तो लिखो लेट, हम सेक स्क्वायर को नहीं मान रहे, हम ओनली किसको मान रहे हैं यहाँ पे, सेक टू एक्स को मान रहे हैं।
तो आपका ये let sec two x equal to हमारा क्या है टी। आपका मन करे तो आप इसको लेकर के देखो, इसको लेकर के देखो, लेकिन मैंने दिमाग में कैलकुलेट किया तो मुझे समझ में आ रहा है इसको लेने से ही यहाँ पर होगा। नाउ अब आप इसको यहाँ पे क्या करो, डिफ्रेंशिएट करो। तो d by d x of क्या हो जाएगा, d by d x of हम सेक टू एक्स का कर रहे हैं इक्वल टू आपका डी टी बाय क्या हो गया, डी एक्स हो गया। तो d by d x of sec two x क्या होगा, तो ये आपका यहाँ पर ये रहा सेक एक्स टेन एक्स होगा, तो एक्स की जगह पे टू एक्स है तो सेक टू एक्स आपका ये क्या हो गया, टेन टू एक्स हो गया। अब एक्स की जगह तो एक्स होता तो कोई बात नहीं, बट एक्स की जगह पे टू एक्स है तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो d by d x of two x क्या आएगा, टू आएगा। तो two sec x two x d x को हम इधर ले आते हैं इक्वल टू आपका क्या हो गया, डी टी हो गया। अब ये टू हमें इधर नहीं चाहिए क्योंकि हमारे पास sec x tan x d x की ही वैल्यू है। तो ये आपका sec two x tan two x d x equal to आपका यहाँ पर कितना हो गया, डी टी बाय टू हो गया। अब इसकी वैल्यू रख दो, इसको हम यहाँ पे टी स्क्वायर कर देंगे तो ये अब आपका यहाँ पे हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ ये वन बाय टू तो हम ले लेते हैं आगे, इंटीग्रेशन ऑफ ये ये पूरा, ये देखो ये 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 जो है ना ये पूरा आपका क्या बन गया यहाँ पे डी टी बन गया। तो ये तो हमने डी टी रख दिया और सेक टू एक्स को जो हमने टी कहा था तो ये आपका टी स्क्वायर हो गया। फिर आपका माइनस, फिर इंटीग्रेशन ऑफ आपका tan two x sec two x और ये डी एक्स हो गया। अब आप यहाँ पे इंटीग्रेशन कर सकते हो। तो ये वन बाय टू, ये टी में है तो कोई बात नहीं, टी के रेस्पेक्ट में हो रहा है, ये एक्स में तो कोई बात नहीं, एक्स के रेस्पेक्ट में हो रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये आपका टी स्क्वायर का कितना हो जाएगा, two plus one upon two plus one हो गया, ठीक है। सी हम बाद में एक साथ लगाते हैं और इसका मैंने अभी आपको फॉर्मूला लिखा है, इंटीग्रेशन ऑफ दिस कितना होता है, सेक एक्स प्लस सी होता है। तो आप यहाँ पे देखो आपका सेक कितना होगा, एंगल आपका टू एक्स है ना, वो ध्यान रखना। तो ये सेक टू एक्स है, अभी एक्स तो है नहीं तो हमें टू एक्स का डिफरेंशिएशन कितना आएगा आपका टू आएगा, तो उसका हमें डिवाइड भी करना पड़ेगा। ये गलती आप मत करना कि आप उसको भूल जाओ। तो ये आपका यहाँ पर हो गया वन बाय टू और ये आपका कितना हो गया टी क्यूब बाय थ्री हो गया। और ये तो आपका सेम है, माइनस का one by two sec two x plus आपका सी हो गया। तो ये आपका टी की वैल्यू रख दें, टी हमने सेक टू एक्स लिया था है ना, तो रखो यहाँ पे सेक टू एक्स और ये इसका होल क्यूब हो गया और नीचे थ्री टू से आपका सिक्स हो गया और ये माइनस का one by two sec two x plus आपका कितना हो गया सी हो गया। तो यही हमारा फाइनल आंसर है। सिक्सटीन। तो सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है, आपको टेन पावर फोर एक्स का यहाँ पर क्या करना है, इंटीग्रेशन। बहुत इजी है, आपने साइन पावर फोर एक्स किया है, कॉस पावर फोर एक्स किया, अब ये टेन पावर फोर एक्स किया है, तो वही सीधा डायरेक्ट फोर पावर का नहीं होता है तो उसको दो दो में आप यहाँ पे क्या कर दो, ब्रेक कर दो। तो ये टेन स्क्वायर एक्स हो गया और ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, टेन स्क्वायर एक्स हो गया और ये आपका डी एक्स हो गया। अब आपको पता है कि integration of tan square x हमारे पास नहीं होता है, but integration of sec square x हमारे पास यहाँ पर होता है। तो मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, किसी एक को सेक स्क्वायर में चेंज कर देती हूँ। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, टेन स्क्वायर एक्स और ये आपने इसको लिख दिया टेन स्क्वायर क्या होता है, one minus one plus tan square theta equal to sec square theta होता है। तो टेन स्क्वायर थीटा यहाँ पर क्या हो जाएगा, sec square theta minus one d x हो गया, ठीक है। अब क्या करें, इसको अंदर ले जाते हैं और integration of tan x sec x भी हमें यहाँ पे क्या है, पता होता है ना, तो वो भी देखते हैं, उसके अकॉर्डिंग चलते हैं, जो फॉर्मूला हमारे पास है उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। तो ये आपका यहाँ पर हो गया tan square x sec square x और ये डी एक्स हो गया, और माइनस इंटीग्रेशन ऑफ आपका यहाँ पर क्या हो गया, ये tan square x d x आ गया। इजी हुआ थोड़ा। तो यहाँ पे देखो हमारे पास ये दो फॉर्मूलाज होते हैं जो इस क्वेश्चन से रिलेटेड हो सकते हैं कि integration of sec square x क्या होता है, तो आपका tan x plus c, integration of sec x tan x क्या होता है, तो सेक एक्स प्लस आपका सी होता है। बट यहाँ पे सेक एक्स टेन एक्स नहीं है, उनके क्या है, स्क्वायर है। तो स्क्वायर के लिए हम ये फॉर्मूला यहाँ पे नहीं लगा सकते ना कि भाई हम स्क्वायर को बाहर कॉमन ले लें और फिर हम उसमें पावर को करके इस तरह से सॉल्व कर रहे हैं, तो वो मेथड यहाँ पे नहीं हो सकता। तो मैं यहाँ पे क्या कहती हूँ कि ये इंटीग्रेशन ऑफ मेरा जो क्वेश्चन दिया होता है tan four x d x, मैं इसको क्या कर लेती हूँ, आई मान लेती हूँ, इसको I one मान लेती हूँ और इसको मैं आई टू मान लेती हूँ। वन बाय वन हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। अब ये सब बच्चों को सॉल्व करने आता होगा क्योंकि ये हम पहले भी कर चुके हैं कि टेन स्क्वायर का नहीं, एक्स नहीं, नहीं होता तो सेक्स स्क्वायर में हम इजीली इसको चेंज कर सकते हैं, जैसे भी ऊपर किया था। तो ये sec square x minus one हो जाएगा और डी एक्स, तो इंटीग्रेशन दोनों के पास अलग अलग चला जाएगा, तो ये इजीली हो जाएगा। अब इसका सोचो यहाँ पे कैसे करेंगे हम, क्या करें कि इसका इंटीग्रेशन हो जाए, कि आप सोच रहे हो कि फिर से हम इसको sec square x minus one में कर दें तो ये सेक पावर फोर हो जाएगा, तो फिर पावर फोर का फिर से हमें यहाँ पे नहीं आता, तो उसमें नहीं जाना है। हम डायरेक्ट मेथड नहीं लगा सकते, हम यहाँ पे कोई हमारे पास ऐसा फॉर्मूला भी नहीं जो टेन एक्स और सेक एक्स में लगा है, जो सेवन पॉइंट जो हमने क्लास इलेवन में पढ़े थे। तो हम यहाँ पे मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन के पास जाते हैं। तो मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन में देखो किसको मानोगे आप, टेन एक्स को टी मानोगे या सेक एक्स को टी मानोगे। तो हम मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, टेन एक्स को टी मानती हूँ। टेन एक्स को टी मानने से क्या होगा, इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स मेरा क्या होता है, नहीं sorry, differentiation of tan x यहाँ पे होता है सेक्स स्क्वायर एक्स। तो sec square x d x equal to मेरा क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा और ये मेरा टी स्क्वायर बन जाएगा। अगर मैं टू टेन एक्स को मानूंगी तो यहाँ पे मेरा क्या होगा, अगर टेन स्क्वायर एक्स को लेते हैं तो फिर पावर का अलग से होगा और ये हमारा टेन एक्स सेक एक्स हो जाएगा, तो वो वहां काम गलत हो जाएगा। आप हमेशा ले करके देखो, इसको टी मान के देखो, इसको टी मान के देखो, जो सही बैठ रहा है उसको आप करो। तो हम पहले यहाँ पे सॉल्व करते हैं I one को। I one को सॉल्व किया, integration of tan square x sec square x d x. तो यहां मानो let tan x equal to t माना, तो tan x equal to t, तो अब आप इसका क्या करोगे, डिफ्रेंशिएशन किया तो ये कितना हो गया, d by d x of कितना हो गया, टेन एक्स इक्वल टू आपका डी एक्स अपॉन क्या हो गया, डी टी हो गया। तो d by d x of tan x क्या होता है, तो sec square x d x equal to आपका कितना हो गया, डी टी हो गया। तो देखो ये वाला डी टी हो गया, ये हमने टी माना था तो ये आपका टी स्क्वायर हो गया। अगर मैं टेन स्क्वायर एक्स को मानती तो आता two tan x sec square x आता, ठीक है, तो फिर वहां पे गड़बड़ हो जाती है। तो अब नाउ अब इसमें आप पुट करो तो ये आपका यहाँ पर हो गया I one equal to integration of t square d t हो गया, इसको टी स्क्वायर हो गया और ये पूरा डी टी हो गया। तो टी स्क्वायर डी टी का क्या होता है, टी की पावर थ्री बाई थ्री, वही two plus one upon two plus one होगा, प्लस आपका यहाँ पर सी हो जाएगा। टी की जगह वैल्यू रख दो तो ये हो गया tan cube x upon three plus आपका सी हो गया। तो ये हमारा I one हो गया। अब हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं हमारा आई टू। आई टू क्या है, integration of tan square x d x है। तो यहाँ पे टेन स्क्वायर एक्स को क्या लिख देंगे, sec square x minus one d x. ये तो बहुत ईजी है। तो अब इसको अंदर लेके जाओ तो ये आपका हो गया sec square x d x minus integration of d x. तो सेक स्क्वायर एक्स का यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो अभी ऊपर फॉर्मूला लिखा integration of sec square x क्या होता है, तो वो टेन एक्स होता है। तो ये हमारा टेन एक्स हो गया और इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होता है, तो एक्स होता है और ये प्लस सी हो गया। तो अब यहाँ पे लिखो नाउ आई इक्वल टू क्या था, I one minus I two था, ठीक है। तो अब वैल्यू रख दो, तो आई क्या है, integration of tan power four x d x है, यही है ना हमारा। तो ये मैं इसको ब्लैक कलर से लिख देती हूँ, integration of tan power four x d x. तो इक्वल टू I one कितना रहा था, तो ये रहा tan cube x by three, फिर plus this tan x minus x plus c. This is your final answer. Okay, next question number 17, बहुत इजी क्वेश्चन है। ऊपर देखो sine cube x plus cos cube x है और नीचे sine square x cos square x है। तो आपको पता है ये you upon we form है, हमें कुछ भी करके यहाँ पे वी को हटा देना है। वी हट गया तो हमारा काम इजी हो जाएगा। तो देखो यहाँ ऊपर पावर बड़ी है, नीचे पावर क्या है आपकी छोटी है। तो अगर मैं इनको सेपरेट सेपरेट लिख लूं इस तरह से, देखो मैं सेक क्यूब एक्स के साथ में साइन, अच्छा सेक नहीं सॉरी साइन ही है ना, साइन साइन, तो इसके साथ में sine square x cos square x अलग लिख लूं, फिर प्लस अब अब मैं यहाँ पर कॉस क्यूब एक्स के साथ में sine square x cos square x अलग लिख लूं। मुझे तो डिनोमिनेटर हटाना है तो मैंने ये काम किया। तो देखो साइन स्क्वायर एक्स से पूरा दो कैंसिल हो गए, एक बच गया, और यहाँ पे आपका कॉस स्क्वायर एक्स एक कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या बच गया आपका एक बच गया। तो यानी कि बचा कितना आपके पास, मैं इसको ऐसे लिख देती हूँ साइन एक्स अपॉन एक कॉस मैंने इसको दे दिया और वन बाय कॉस को मैंने यहाँ पे अलग कर दिया। फिर यहाँ पे भी मैंने ऐसे किया, कॉस अपॉन साइन अलग कर दिया और यहाँ पे एक साइन को मैंने अलग कर दिया। ठीक है, मुझे तो डिनोमिनेटर हटाना है ना, तो मैं तो कुछ भी करूंगी, जो मुझे तरीके पता है, जो हम फॉर्मूलाज पता है उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। भाई ऊपर एक रह गया, नीचे दो रह गए, तो हम इसको इस तरह से ब्रेक कर सकते हैं। तो फिर आपका ये क्या हो गया, ये साइन बाय कॉस कितना होता है तो टेन एक्स हो गया, और वन बाय कॉस कितना आता है तो सेक एक्स हो गया। फिर कॉस अपॉन साइन क्या होता है तो कॉट एक्स हो गया, वन अपॉन साइन क्या होता है तो कॉसेक एक्स हो गया। अब आपको पता ही है कि हमारे पास इनके डायरेक्ट फॉर्मूलाज है। ये देखो integration of sec x tan x का formula, integration of cosec x cot x का फॉर्मूला है, तो बस लगा लें इजीली, बस थोड़ा सा दिमाग चलाना है, फिर आपका क्वेश्चन अपने आप बाकी सारा काम कर देगा। तो पहले इनको सेपरेट करके लिखते हैं tan x sec x d x, प्लस इंटीग्रेशन ऑफ इसको cosec x cot x dx. तो ये तो सीधा formula, integration of sec x tan x कितना होता है या टेन एक्स सेक एक्स कितना होता है, तो सेक एक्स प्लस सी होता है, बट सी हम लास्ट में लगाएंगे। Integration of cosec x cot x कितना होता है, तो माइनस का कॉसेक एक्स प्लस सी हो गया, सी सारे कांस्टेंट को दिखा रहा है, तो ये आपका हो गया sec x minus cosec x plus c. This is your final answer. देखो कितना इजी हो गया ना क्वेश्चन। तो बस now next question number 18। अब फिर से यहाँ पे भी u अपॉन v है, हमें यहाँ पे क्या करना है, v को हटाना है। तो देखो यहाँ x है, यहाँ x है, बट यहाँ पे क्या है, 2x है। तो cos 2x में हमारे पास साइन वाला फॉर्मूला भी होता है, हमारे पास cos वाला फॉर्मूला भी होता है। तो मैं यहाँ पे कौन सा लगाऊं, मैं साइन वाला लगाऊं, मैं यहाँ पे cos वाला लगाऊं। तो सोचो यहाँ पे कि मैं कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे लगाऊं। तो यह अगर मेरा cos 2x क्या होता है, तो cos 2x मेरा होता है यहाँ पर 2 cos square x minus one होता है। तो ये यहाँ देखो two cos square x minus one ये भी होता है, और one minus two sine square x ये भी होता है। ये दोनों फॉर्मूलाज मेरे पास यहाँ होते हैं। अगर मैं ये रखूंगी two cos square x minus one, तो two cos square x plus two sine square x minus one यहाँ पे हो जाएगा, तब भी मेरा काम हो जाएगा। न्यूमरेटर में आपका सॉल्व करने पर क्या बचेगा, ओनली वन बचेगा। कैसे देखो, मैंने रखा यहाँ पर two cos square x minus one, ये मेंटल कैलकुलेशन कर रहे हैं हम, उसके बाद आंसर को लिखेंगे, ठीक है। और ये प्लस आपका टू क्या हो गया, साइन स्क्वायर एक्स हो गया। तो देखो आपको पता है अगर इसमें से मैं दो कॉमन ले लूं तो sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन हो जाता है। तो टू, दो में से एक गया तो एक बचा, तो नीचे क्या है आपका one upon cos square x है। One upon cos square x क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स होता है। तो integration of sec square x d x तो हमें आता है, तो ये हमारा इससे भी सॉल्व हो जाएगा। और अब ये रख के देखो तो one minus two sine square x, तो अगर मैं ये वाला रखती हूँ तो इस साइन स्क्वायर एक्स से ये साइन स्क्वायर एक्स मेरा डायरेक्ट कैंसिल हो जाएगा और सीधा मेरी ये वाली कंडीशन आ जाएगी। तो दोनों मेथड से आपका यहाँ पर सॉल्व हो रहा है, तो दोनों में से आप कोई भी लगा सकते हो। आप वो वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो, cos square x minus sine square x वाला फॉर्मूला लगा करके जो आप कर सकते हो ना वो यहाँ पर ट्राई करके देखो। सबका दिमाग अलग अलग, सबका अपना अपना यहाँ पर आइडिया। तो मैं ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे यूज कर लेती हूँ। ये वाला क्यों, क्योंकि मेरा डायरेक्ट कैंसिल हो रहा है, ठीक है। तो देखो ये टू से ये टू हो गया आपका कैंसिल, तो बचा क्या, integration of one upon cos square x d x बचा। तो one upon cos square x क्या होता है आपका, sec square x d x होता है, और सेक्स स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट हमारे पास आंसर है tan x plus c. Easy, देखो कितना इजी आपका क्वेश्चन यहाँ पे हो गया। नाउ क्वेश्चन नंबर आप देखो 19, मैंने इंपॉर्टेंट लिख दिया, दैट मीन्स ये प्रैक्टिस मांगने वाला क्वेश्चन है। तो one upon sine x cos cube x है। अब मुझे यहाँ पे डिनोमिनेटर को हटाना है, तो आप सोचो कि मैम मैं डायरेक्ट डिनोमिनेटर ऊपर ले जाऊं, वन अपॉन साइन एक्स हो जाएगा cosec x, one upon cos cube x हो जाएगा सेक क्यूब एक्स। तो बट आगे क्या करेंगे, आगे क्या करेंगे, कॉसेक एक्स और सेक क्यूब एक्स आ गया, आगे क्या करेंगे, आगे कुछ नहीं होगा यहाँ पे, है ना। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा टेढ़ा है। तो यहाँ पे देखो हमें सबसे पहले इस वन की वैल्यू को पुट करना है। तो साइन कॉस में वन की वैल्यू क्या होती है, sine square theta plus cos square theta होती है। तो हमने लिख दिया sine square x plus cos square x divided by, ये सब का काम हम किस लिए कर रहे हैं, ताकि हमारा डिनोमिनेटर हट जाए और ये ये सिंपल इंटीग्रेशन फॉर्म के अंदर हमारा आ जाए, जिसका तरीका हमें आता हो। अभी इसका इंटीग्रेशन करना हमें नहीं आता, ये हमने कर लिया। अब अगर मैं इनको सेपरेट सेपरेट कर देती हूँ तो इस साइन से ये आपका साइन यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल। इधर आपका एक कॉस से ये वाले कॉस क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो देखो यहाँ करके देखो, इंटीग्रेशन ऑफ आपका ये हो गया sine square x upon sine x cos cube x d x हो गया। फिर प्लस इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ क्या हो गया आपका cos square x divided by sine x cos cube x d x हो गया। ठीक है, तो साइन एक्स से एक कैंसिल हो गया और यहाँ पे दो कॉस स्क्वायर से कैंसिल हो गया, तो बचा कितना, sine upon cos cube x. तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, इसको दो भागों में तोड़ दिया, एक कॉस एक्स मैंने अलग निकाल दिया और एक कॉस स्क्वायर एक्स मैंने अलग निकाल दिया। तो साइन अपॉन कॉस कितना हो गया, तो ये मेरा टेन एक्स हो गया, और वन अपॉन कॉस स्क्वायर कितना हो गया, तो ये सेक्स स्क्वायर एक्स हो गया और डी एक्स हो गया। ये मेरा पीछे जो क्वेश्चन था ना अभी कि टेन एक्स को हमने टी लेट किया था, तो उसका डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे मौजूद था, तो ये इंटीग्रेशन ऑफ टी बन जाएगा आपका, ईजी हो जाएगा ना भाई। हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लग रहा है, कहीं चेंज करके नहीं हो रहा, तो हम मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन लेते हैं। फिर आपका ये यहाँ पर क्या हो गया, तो one upon sine x cos x हो गया, तो ये आपका यहाँ पर बचा है one upon sine x cos x d x हो गया। ठीक है, अब इन दोनों को हम अलग अलग क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। इसको I one मान लिया, इसको मैंने आई टू मान लिया। अब integration of tan x sec square x, तो ये आपको पहले से आता है कि let tan x equal to आपका कितना है, टी है। तो आप इसको क्या करोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे, तो this implies d by d x of tan x कितना हो गया, सेक्स स्क्वायर एक्स, और ये डी एक्स इक्वल टू कितना हो गया आपका, डी टी हो गया। तो इसमें वैल्यू पुट करो, I one equal to integration of tan x की जगह हमने टी रखा, sec square x d x equal to आपका डी टी हो गया। तो इंटीग्रेशन ऑफ टी कितना होता है, टी स्क्वायर बाय टू, पर टी की पावर एक्स पावर एन वाला फॉर्मूला लगा ना, one plus one, one plus one, तो ये टू हो गया, प्लस सी हो गया। तो टी स्क्वायर यानी टी कितना था, टेन एक्स था, तो ये tan square x by two plus आपका सी हो गया। This is your I one, this is your I one. अब हमें इसको सॉल्व करना, अब हम किसको लेके चल रहे हैं, अब यहाँ पे आई टू वाले को। तो आई टू हमारा क्या है, integration of one upon sine x cos x है। तो आप सोच रहे होंगे मैं इसको ऊपर ले जाते हैं, इसमें क्या है, वन अपॉन साइन कॉसेक होता है, वन अपॉन कॉसेक होता है, लेकिन कॉसेक एक्स सेक एक्स हमारे पास कोई फॉर्मूला यहाँ पर नहीं होता। देखो कॉसेक एक्स सेक एक्स कोई फॉर्मूला है क्या, हमारे पास सेक टेन है, कॉसेक कॉट है, बट इन दोनों से, इन दोनों के प्रोडक्ट का कोई फॉर्मूला हमारे पास यहाँ पर नहीं है, तो हमें इसका भी कुछ करना पड़ेगा। तो अब इसमें बहुत इजी, देखो वन की जगह पे जैसे आपने यहाँ रखा ना, सेम यहाँ पे भी ऐसे ही रख दो, तो इससे क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएंगे। तो ये आपका यहाँ पर हो जाएगा, इस वन की जगह हम वैल्यू रख रहे हैं sine square x plus cos square x divided by आपका साइन एक्स कितना हो गया, कॉस एक्स डी एक्स हो गया।
अब करो आप इसको, तो ये हो गया आपका sine square x upon sine x cos x हो गया, फिर plus cos square x upon आपका साइन एक्स कॉस एक्स हो गया और ये आपका डी एक्स हो गया। तो यहाँ पे क्या देख रहे हो, एक साइन से एक साइन कैंसिल, एक कॉस से एक कॉस कैंसिल, तो साइन अपॉन कॉस बचा, तो साइन अपॉन कॉस क्या होता है यहाँ पर टेन एक्स होता है, और ये मैं इसको अलग अलग भी कर देती हूँ d x plus integral cos upon sine क्या होता है तो कॉट एक्स डी एक्स होता है। तो अभी हमने अभी तक ये फॉर्मूलाज हमारे कहीं पर भी यूज नहीं आए है ना, ये फॉर्मूलाज हमने लिखे थे हमारी एक्सरसाइज 7.2 के अंदर और इनका हमने प्रूफ भी वहां पे देखा था। मैंने आपको कहा था कि इनके इंटीग्रेशन के फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, इनको कैसे डिराइव किया था वो मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन से वो इंपॉर्टेंट है। तो integration of tan x d x, आप ये वाला फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो, ये वाला फॉर्मूला भी यूज करते हो, जो आपकी मर्जी हो यहाँ पे वो फॉर्मूला आप यहाँ लगा सकते हो, ठीक है। तो मैं लॉग यहाँ पे सेक एक्स ले लेते हैं और कॉट एक्स के लिए हम यहाँ पे लॉग साइन एक्स ले लेते हैं। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स यहाँ पे क्या हो गया, तो लॉग आपका यहाँ पर हो गया सेक एक्स। जो मर्जी आप लगा सकते हो, मैं नहीं कह रही कि आप साइन एक्स या कॉस एक्स वाला नहीं लगा सकते, वो भी लगा सकते हो। कॉट एक्स आपका यहाँ पर क्या होगा, लॉग आपका यहाँ पर हो गया साइन एक्स प्लस सी हो गया, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला हो गया। अगर आप पीछे देखोगे तो ये आंसर नहीं है, अगर आपका पीछे से आंसर मैच नहीं करेगा तो आप मेरे पूरे सोल्यूशन को गलत बता दोगे, तो मुझे प्रूव करना पड़ेगा कि भाई मेरा आंसर यहाँ पर राइट है। तो आपको यहाँ पे एक चीज पता है कि log m plus log n क्या होता है, ये देखो ऐसे log m plus log n क्या होता है, log m plus log n क्या होता है, log m into n होता है। तो यहाँ पर भी हम इसको ऐसे ही लिख सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, log modulus of sec x into sine x हो गया प्लस सी हो गया। तो सेक को हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, वन अपॉन कॉस लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गया, one upon cos x into sine x plus आपका सी हो गया। तो ये क्या हो जाएगा, साइन इंटू वन, तो साइन अपॉन कॉस हो गया। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, लॉग साइन अपॉन कॉस कितना हो गया, टेन एक्स प्लस आपका सी हो गया। तो ये हमारा यहाँ पर क्या हो गया, ये I one था और ये हमारा यहाँ पर क्या हो गया, आई टू हो गया। नाउ अब फाइनल आंसर हम यहाँ पे लिख लेते हैं आई। तो आई हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, I one plus I two होता है। तो I one कितना था आपका, ये रहा, यहाँ लिख दो tan square x by two, और आई टू कितना है, तो ये आपका log modulus of tan x modulus close plus, ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। तो ये इस तरह से हमने सॉल्व कर लिया। तो ये इसीलिए इसके ऊपर मैंने इंपॉर्टेंट लगवाया क्योंकि यहाँ इस क्वेश्चन में थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है, तो आप इसको यहाँ पे ज्यादा प्रैक्टिस करना है। तो अभी तक 19 क्वेश्चन हमने किए, शायद 2 या 3 पे ही हमने इंपॉर्टेंट लगाया है।
Now question number twenty, तो यहाँ पे क्या है cos two x upon cos x plus sine x का होल स्क्वायर, तो वही u upon we, तो हमें यहाँ पे v को क्या करना है, डिनोमिनेटर को यहाँ पे क्या कर देना है, हटा देना है। अब क्या करें कि हम हटाएं, तो यहाँ देखो यहाँ x है, यहाँ x है, लेकिन यहाँ पे क्या है आपका टू एक्स है। तो cos two x में हमारे पास बहुत सारे फॉर्मूलाज है, तीन चार फॉर्मूलाज है, तो आपको सोचना होगा कि उन चार फॉर्मूलाज में से हम कौन सा वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगाएं कि हमारा यहाँ पर काम इजी हो जाए। तो ये देखो मैं आपको दिखाती हूँ ताकि आपका दिमाग चलेगा कि कौन सा फॉर्मूला लगाएं। ये देखो ये चार फॉर्मूला है, एक दो तीन चार। अगर मैं two cos square x minus one लगाती हूँ तो कुछ नहीं होने वाला, two cos square x minus one लगा डिनोमिनेटर का कुछ नहीं होगा, one minus two sine square x लगा तब भी नहीं होगा, टेन में लगा तो, तो और कुछ नहीं होगा। तो ये वाला फॉर्मूला देखो कॉस स्क्वायर एक्स माइनस क्या है साइन स्क्वायर एक्स, यहाँ पे अगर मैं लिख दूं तो ये देखो cos square x minus sine square x लिखने से क्या होगा, ये ए स्क्वायर माइनस क्या है बी स्क्वायर है, यही है a square minus b square है, तो a plus b a minus b हो जाएगा, तो नीचे से एक पूरा यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। देखो कैसे, मैं यहाँ पे cos x plus sine x का होल स्क्वायर है, ठीक है। अब ये मेरा किस में चेंज हो रहा है, a square minus b square, तो वो क्या होता है ए प्लस बी होता है, ए माइनस बी होता है, और नीचे ये क्या है ए प्लस, ये आपका क्या है ए प्लस बी का स्क्वायर है, तो ये क्या हो जाएगा ए प्लस बी हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा, तो इस ए प्लस बी से ये ए प्लस बी आपका यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो ये इसी वजह से हमने ये वाला फॉर्मूला लगाया। तो ये आपका कितना हो गया cos x plus sine x हो गया, और ये आपका यहाँ पर हो गया कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स हो गया, और नीचे हमने इसको अलग कर दिया cos x plus sine x, और ये भी आपका हो गया cos x plus sine x. तो देखो इससे ये कैंसिल हो गया और ये आपका डी एक्स बच गया। अब आपको आता होगा, अगर आपने 7.2 अच्छे से पढ़ा है तो ये चीज आपको यहाँ पर आती है, क्योंकि डायरेक्ट फॉर्मूला हमारे पास है नहीं, तो हम यहाँ पे मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन से करते हो। मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन में हम किसको मानते हैं हमेशा टी, डिनोमिनेटर को, उसी फॉर्म में आ गया ना ये। तो आप लिखो let cos x plus sine x equal to t है, तो इसको आप यहाँ पे क्या करोगे डिफ्रेंशिएट करो, तो d by d x of cos x क्या होता है, तो यहाँ पर d by d x of cos x होता है माइनस का साइन एक्स, तो d by d x of sine x क्या होता है, तो d by x sine x होता है कॉस एक्स, और ये डी एक्स इक्वल टू क्या हो गया डी टी हो गया। तो देखो माइनस का साइन एक्स यहाँ है, प्लस का कॉस एक्स यहाँ है, चाहो तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हो। तो ये अब आपकी यहाँ पे हमें मिल गया है, तो ये हो गया इंटीग्रेशन ऑफ न्यूमरेटर आपका पूरा क्या बन गया है डी टी, और डिनोमिनेटर वैल्यू तो इसकी जगह टी रख दो तो वन अपॉन टी कितना हो गया डी टी हो गया। तो integration of one upon t, integration of one upon t क्या होता है, तो log modulus of t plus आपका सी हो जाता है। तो ये बस आंसर हो गया log modulus of t, t की जगह पे आपका क्या है यहाँ पर cos x plus sine x plus आपका यहाँ पर क्या हो गया c. This is your answer, easy.
चलो अब क्वेश्चन नंबर देखो ट्वेंटी वन, तो integration of sine inverse cos x. तो आप यहाँ पे देखो अभी तक हमने जितना पढ़ा है उसमें हमारे पास integration of inverse trigonometric function जब हमने देखे थे तो यहाँ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलाज में हमारे पास इनके इंटीग्रेशन नहीं पता थे, इनके इंटीग्रेशन हमें पता थे। देखो one upon one minus under root of one minus x square में पूछा था कि भाई किसका डिफरेंशिएशन करोगे कि ये आएगा, तो साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन पे ये आता है, तो इसका आंसर हमारे पास ये है, बट इसके इंटीग्रेशन का फॉर्मूला हमें यहाँ पर नहीं पता है। तो बस जब हमारे पास इंटीग्रेशन में इनवर्स वाला किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का फॉर्मूला में नहीं पता है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, साइन इनवर्स को हटाना है। सिंपल इंटीग्रेशन फॉर्म में चेंज करने के लिए हमें यहाँ से साइन इनवर्स को क्या कर देना है, हटा देना है। अब साइन इनवर्स को हटाना है तो अपने आप तो हटेगा नहीं भाई, कॉस से हेल्प मांगनी पड़ेगी। तो ये कॉस कहेगा कि भाई तुम मुझे साइन में चेंज कर दो, कि साइन इनवर्स कब कैंसिल होगा, जब इसके आगे साइन की फॉर्म में होगा, तो साइन इनवर्स से साइन इनवर्स कैंसिल हो जाएगा और ये एक्स बन जाएगा। इस तरह से हमने यहाँ पे पढ़ा था, पढ़ा था ना भाई, साइन इनवर्स के आगे साइन होगा तो ये कैंसिल होके एक्स बच जाएगा। तो कॉस को हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, साइन में चेंज करना पड़ेगा। बहुत इजी है ये तो, हमने ये समझ लो कि ये आपने नाइन्थ में भी पढ़ा, टेंथ में पढ़ा है। तो ये आपका साइन इनवर्स हो गया। कॉस एक्स को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, साइन नाइन्टी माइनस थीटा, ये आप लिख सकते हो sine pi by two minus x. ये यहाँ पे देखो ये आपका कॉस एक्स मान लो इस वाले क्वाड्रेंट में है, ये यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस एक्स है ना, मान लो यहाँ पे पॉजिटिव, तो ये कितना हो जाएगा, साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा इधर कॉस थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में कर सकते हैं ना, हमने पढ़ा है ना ये वाला। अब आपका साइन से साइन क्या हो गया यहाँ पे कैंसिल, तो अब बचा कितना आपका pi by two minus x d x बचा, यही बचा। तो कितना इजी क्वेश्चन था, थोड़ा सा कंसेप्ट अगर पता है तो आप इजीली कर पाओगे। अब इसको सेपरेट करो, पाई बाय टू यहाँ पे कॉमन है तो यहाँ पे डी एक्स ही आएगा और यहाँ पे integration of x d x आएगा। तो पाई बाय टू तो आपका पाई बाय टू रह गया, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स कितना होता है, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपका एक्स होता है। इंटीग्रेशन ऑफ एक्स क्या होता है, तो एक्स स्क्वायर बाय टू होता है, प्लस आपका यहाँ पर कितना हो गया, सी हो गया, यानी कि ये कितना हो गया pi x by two minus x square by two plus आपका यहाँ पे हो गया सी। इजी क्वेश्चन। तो बस आपको यहाँ अगर ये क्वेश्चन हमारे पास अभी इनवर्स वाला एक ही आया कि जिसमें हमें आ, ये पता है कि इसका इंटीग्रेशन नहीं होता है, तो बस इसको हटाना है, हटाने के लिए आपके दिमाग में जो आता है वो आप यहाँ पे लगा सकते हो। नाउ सबसे most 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 important question of this exercise, exercise 7.3 question number 22। आप इस पे लगा देना मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है और क्योंकि इसमें लॉजिक भी बहुत लगने वाले है, इतना सिंपल क्वेश्चन भी आपका नहीं है। अब वही u अपॉन we की फॉर्म में है, हमें इसका v को डिनोमिनेटर से हटाना है। अब कैसे हटाएं, cos x minus a x minus b है यहाँ पे, तो देखो ये कुछ चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी पड़ेगी, तो रखनी पड़ेगी, है ना। तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ कि a माइनस बी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करती हूँ। जब आपका थोड़ा आगे स्टेप्स में पहुंच जाएगा तब आपको समझ आएगा ऐसा क्यों किया। तो ये one upon a minus b से नीचे और a माइनस बी से मैंने यहाँ पे क्या किया, अच्छा sine of a minus b से करेंगे, सॉरी।
ठीक है, तो sine of A minus B से हमने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। अब क्यों किया, क्योंकि देखो यहाँ x variable है, x variable है, ये दोनों क्या है, कांस्टेंट है। मान लो a आपका यहाँ पर 60 है और ये आपका 30, तो 60 माइनस 30 साइन 30 हो गया, कांस्टेंट नंबर यहाँ आ जाएगा, ऊपर भी कांस्टेंट नंबर आ जाएगा। तो हम कितनी बार अभी तक क्वेश्चन आ रहे हैं जिसमें 2 का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, 2 पावर 3 का कर रहे हैं, तो हमें जरूरत है इसलिए हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो ये मैं इसलिए कर रही हूँ, मैंने साइन इसलिए लिया है, एक्चुअल में यहाँ पे मैं ऊपर क्या करना चाह रही हूँ, मैं ऊपर साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला बनाना चाह रही हूँ। क्यों बनाना चाह रही हूँ, क्योंकि साइन ए माइनस बी के फॉर्मूले में कॉस आता है यहाँ पर, यस यहाँ पे देखो साइन ए माइनस बी के फॉर्मूले में क्या आता है, मेरे पास कॉस आएगा, कॉस ए आएगा, कॉस बी आएगा। तो जब हम यहाँ पे मेरे पास साइन के दो अलग अलग टर्म आ जाएगी, हम इसको सेपरेट करेंगे तो हमारा डिनोमिनेटर यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। इसीलिए मैं यहाँ पे कांस्टेंट का क्या कर रही हूँ, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर रही हूँ। अब हम इस साइन को इस तरह से न्यूमरेटर वाले को अरेंज करते हैं कि इसमें एक एक्स माइनस ए हो जाए और इसमें एक एक्स माइनस बी यहाँ पर हो जाए। तो one upon sine A minus B integration of sine, अब देखो ए आपका यहाँ पर क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है ना, तो इसको मुझे क्या करना है, एक्स माइनस ए बनाना, जो आपकी मर्जी आप वैसे लिख दो। ये माइनस का बी है ना हमारे पास में, तो ये एक्स माइनस का बी कर दिया, फिर माइनस मैंने यहाँ पे लगा दिया और मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, एक्स माइनस का ए कर दिया। अब इसको सॉल्व करके देखो आपका ए माइनस बी ही आएगा। देखो माइनस का एक्स आ जाएगा तो माइनस के एक्स से प्लस का एक्स कैंसिल हो गया और माइनस माइनस प्लस का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो यानी कि इसको सॉल्व करने पर हमारे कोई यहाँ पे फर्क नहीं पड़ रहा है, ये साइन ए माइनस बी का ए माइनस बी ही यहाँ पर रह रहा है। इसे नीचे आंसर में इसका या न्यूमरेटर में या इसमें कोई फर्क यहाँ पे नहीं पड़ रहा कि हमने किसी को जबरदस्ती यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया और ये इसके इंटीग्रेशन में कोई इफेक्ट हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो गया, cos x minus A cos आपका क्या हो गया, एक्स माइनस बी हो गया, डी एक्स हो गया। ठीक है, चलो अब यहाँ पे ये क्या हो गया आपका, ये मेरा इस तरह से फॉर्मूला हो गया साइन ए माइनस बी, जहां पे ये है मेरा ए और ये है मेरा यहाँ पर बी। तो साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला सबको पता है। हाँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये रहा हमारा formula sine A cos B minus cos A sine B, A की जगह ये लिख दो, बी की जगह ये लिख दो। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया, समझ में आ गया। तो डिनोमिनेटर को हटाने के लिए मुझे न्यूमरेटर में ऐसी टर्म लेकर आनी थी जिससे कि ये मेरा यहाँ पर कैंसिल हो जाए। तो जब मैंने चारों मेरे फॉर्मूलाज है उनको देखा तो मैंने सोचा कि मैं यहाँ पे ये काम करती हूँ, क्योंकि नीचे क्या है, यहाँ पे माइनस माइनस है ना, तो मुझे यहाँ पे माइनस वाला फॉर्मूला ही यहाँ पर बनेगा। अगर मैं साइन ए प्लस बी वाला फॉर्मूला लगाती तो मेरा ये कैंसिल होके फिर ए माइनस बी यहाँ पे नहीं बचता, इसीलिए माइनस का वाला फॉर्मूला हमारा बना। कहीं पे प्लस का बनेगा तो प्लस का करेंगे, कहीं माइनस का बनेगा तो माइनस का करेंगे। अब आपको ये स्टेप समझ में आ गई कि ये सारा तामझाम हमने यहाँ पर क्यों किया। अब आप यहाँ पे क्या करोगे, इनको सेपरेट करो, सेपरेट करने से हमारा डिनोमिनेटर यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा।
ठीक है, तो ये हमने अलग अलग करके इसको यहाँ पर लिख दिया। अब देखो क्या कैंसिल हो रहा है, कॉस एक्स माइनस ए से कॉस एक्स माइनस ए, और यहाँ पर भी आपका क्या कैंसिल हो रहा है, तो यहाँ पर हमारा कैंसिल हो रहा है कॉस एक्स माइनस ए से कॉस एक्स माइनस ए ही यहाँ पर भी कैंसिल हो रहा है। नहीं, यहाँ पे कॉस बी साइन होगा ना, तो बी हमारा कौन है, यस यहाँ पे ये रहा। अच्छा, फॉर्मूला में कॉस ए साइन भी होगा, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, कुछ गड़बड़ कर दिया, ए की जगह एक्स माइनस बी आएगा और यहाँ एक्स माइनस ए उल्टा आएगा ना, अदरवाइज तो दोनों सेम हो गए। तो ये आपका यहाँ पे ये कैंसिल होगा, ये और ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल नहीं होगा ना, ठीक है, ये आपका एज इट इज रहेगा। तो अब यहाँ पे क्या हो गया, one upon sine A minus का बी, फिर यहाँ पे क्या बचा, sine upon cos, angle same है, sine x upon cos x क्या होता है, तो tan x x minus b है ना, और ये डी एक्स हो गया। फिर minus integration of sine upon cos यहाँ पर भी है, तो साइन अपॉन कॉस आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन एक्स माइनस ए बच रहा है, ये बच रहा है और ये बच रहा है, x minus a d x हो गया। तो अभी अपने को मॉड्यूलस का फॉर्मूला मैंने बताया था, दो दो फॉर्मूले थे हमारे पास में, सेवन पॉइंट टू एक्सरसाइज में हमने पढ़े थे कि आ, एक मिनट रुको बताती हूँ मैं आपको, है ना, ताकि आपको याद रहे, देखने से आप बार बार याद रहे। ये वाला formula integration of tan x क्या होता है, लॉग सेक एक्स लिखो या कॉस एक्स लिखो, आपकी मर्जी, जो मर्जी आप चाहे यहाँ पे लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो। तो मैंने आपको पहले इस वाले फॉर्मूले से कराया था ना, अब मैं आपको इस वाले फॉर्मूले से करा के ये आंसर बता, क्योंकि पीछे अगर आप आंसर देखोगे तो आंसर आपका कॉस में है, तो मैं आपका आंसर कॉस में ही यहाँ पर बना देती हूँ, अदरवाइज सेक में रखोगे तो सेक में भी आपका आंसर यहाँ पर राइट है। तो one upon sine A minus B integration of tan x minus b क्या होगा, तो टेन एक्स माइनस बी आपका यहाँ पर क्या माइनस का log modulus of cos x minus b हो जाएगा। फिर माइनस इंटीग्रेशन ऑफ टेन क्या होगा, तो यहाँ पे माइनस है ये, एक इसका माइनस और आएगा, तो ये आपका हो गया माइनस का log modulus of cos x minus a हो गया, मॉड्यूलस क्लोज, ठीक है, और ये आपका प्लस सी हो गया। अब यहाँ पे ये आंसर पीछे नहीं है, अदरवाइज आपका यहाँ तक आंसर राइट है, बट आपको तो पीछे से आंसर मैच करके मुझे बताना पड़ेगा कि जो मैंने लिखा है वो राइट है। तो देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस वाले को आगे लिख देंगे, modulus of log modulus of cos x minus a हो गया, फिर minus log modulus of cos x minus का बी हो गया, और ये आपका प्लस का सी। तो log m minus log n क्या होता है, तो log m minus log n यहाँ पर होता है लॉग एम अपॉन एन होता है, एम अपॉन एन ही होता है ना, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, log modulus of cos x minus a upon cos x minus b, और ये आपका प्लस सी हो गया। तो आप चाहो तो इसको ब्रैकेट हटा के सीधा मल्टीप्लाई करके भी लिख सकते हो, यही हमारा फाइनल आंसर है। तो थोड़ा सा फंडा क्लियर अगर आप रखोगे कि हम डिनोमिनेटर को यहाँ पे कैसे कैंसिल कर पाएंगे, तो ऊपर साइन ए माइनस बी के फॉर्मूले से कैंसिल कर पाएंगे। ए आपके पास है, बी आपके पास है, तो आप सीधा यहाँ पर लिख दो। और यहाँ पे भी अगर आप लिखोगे ना ए माइनस बी को सीधा लिखोगे तो आपके ये वैसे भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करके थोड़ा सा दिमाग में रख के उसको अच्छे से प्रैक्टिस करना, ये हो जाएगा आपसे।
नाउ क्वेश्चन नंबर देखो आप यहाँ 23, बहुत इजी है, इसको हम कितनी बार कर चुके हैं कि sine square x minus cos square upon sine square x cos square x है। तो आप इसको बस क्या करो, सेपरेट कर दो, इसके साथ अलग लिख लो, इसके साथ अलग लिख लो। देखो साइन स्क्वायर एक्स से sine square x cancel one time, cos square से cos square cancel one time, तो ये क्या बचा, integration of one upon cos square x d x बचा, ये क्या बचा, one upon sine square x d x बचा। तो दोनों के फॉर्मुलाज हमारे पास है। वन अपॉन कॉस स्क्वायर क्या होता है, sec square x d x होता है, और वन अपॉन साइन क्या होता है, तो ये आपका होता है cosec square x d x होता है। तो इसका सेक्स स्क्वायर एक्स का आपको पता ही है क्या होता है, टेन एक्स होता है। फिर minus integration of cosec square x क्या होता है, तो माइनस का कॉट एक्स होता है, प्लस सी। तो आपका आंसर यहाँ पे क्या आ गया, tan tan x minus minus plus cot x plus c हो गया। तो कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट है। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन था। नाउ क्वेश्चन नंबर देखो आप 24, तो यहाँ पे भी u अपॉन we है, आपको डिनोमिनेटर हटाना है, कुछ सेपरेट नहीं कर सकते क्योंकि ये अगर आप इसको e पावर x को अंदर भी लेकर के जाओगे ना और सेपरेट भी करोगे तो ये कॉस स्क्वायर की एक यहाँ पे क्या है, अंदर है, एंगल के अंदर है। तो जब यहाँ पे कुछ भी मेथड ना लगे तो देखो मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन आपका सबसे इजी होता है। तो हम डिनोमिनेटर को यहाँ पे क्या करते हैं, लेट करते हैं, तो एंगल को नहीं इसके अंदर वाले को लेट करते हैं। इसके अंदर वाले को लेट करने से क्या, क्योंकि देखो अगर आप कॉस स्क्वायर को लोगे तो उसमें डिफ्रेंशिएशन में कॉस भी आएगा और आपका साइन भी आएगा, और हमारे पास ऊपर कॉस साइन तो है नहीं कि हम इसके डिफ्रेंशिएशन से इसको लेकर के आ सकें, तो हम इसको लेकर के चलते हैं, क्योंकि अगर मैं इसका डिफ्रेंशिएशन करूंगी तो ये पूरा का पूरा मेरे पास यहाँ पर है। तो थोड़ा सा मेंटल कैलकुलेशन करके हमने यहाँ पे देख लिया, तो लेट एक्स ई की पावर एक्स इक्वल टू हमारा टी है, ठीक है। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट करो तो ये क्या हो जाएगा, पहले हम x का कर लेते हैं, e पावर x को एज इट इज रहने देते हैं, तो e power x as it is रखा, d by d x of x हो गया, फिर x को एज इट इज रहने दो, d by d x of आपका e पावर x हो गया, और इधर आपका d t by d x हो गया। तो d by d x of x तो आपका वन हो गया, यहाँ से e पावर x बचा, और d by d x of e power x क्या होता है, e पावर x ही होता है, तो ये x e की पावर x dt हो गया, इधर हम यहाँ पे dx लिख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, e पावर x को कॉमन निकालते हैं, क्योंकि यहाँ e पावर x क्या कॉमन निकला हुआ है, तो ये वन प्लस आपका x बचा, dx इक्वल टू आपका dt हो गया। तो देखो न्यूमरेटर की सारी वैल्यू हमारे पास है, डिनोमिनेटर में सिर्फ क्या बच जाएगा, कॉस स्क्वायर टी हो जाएगा। तो रखो आप यहाँ पे वैल्यू, तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन, ऊपर से तो सिर्फ टी बचा और नीचे क्या बन गया, one upon cos square t बन गया। तो वन अपॉन कॉस स्क्वायर क्या होता है, तो सेक्स स्क्वायर होता है, sec square t d t हो गया। सेक्स स्क्वायर का फॉर्मूला हमें यहाँ पे पता है, टेन होता है, तो टेन टी प्लस आपका सी हो गया, तो टेन टी हो गया, टी की जगह आप वैल्यू रख दो, टी की जगह हमारा क्या है, x e power x plus c हो गया। तो यानी कौन सा आंसर आपका यहाँ पर राइट है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी राइट है, tan x e power x plus c हो गया। तो ये हमारे हो गए सेवन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज खत्म, एंड आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आ गई होगी। Thank you.